Welcome to ShuklaStudyPoint. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज का वीडियो सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है जिन्होंने Home Science लिया है। BA first year 1st semester में आपने एडमिशन लिया है। Home Science चाहे आप बीए में हैं चाहे आप बीएससी में हैं, Home Science से अगर आप बीएससी कर रहे हैं चाहे बीए कर रहे हैं तो दोनों दृष्टि से दोनों छात्र छात्राओं के लिए यह लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से खास करके लगभग और लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों पर मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। तो आइए थोड़ा सा जान लेते हैं कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। BA first year 1st semester 2023 की परीक्षा में आने वाले ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने इकट्ठा किया है और आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूं। आप सभी का साथ चाहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास। पिछले आप देखिएगा 4-5 वर्षों से मैं आपको लगातार बीए से संबंधित सारी चीज़ें, लगभग 4-5 वर्ष हो गए, 2018 से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको विधिवत तरीके से, और निश्चित तौर पर हर एक परीक्षा में बताए गए हमारे द्वारा मॉडल पेपर से प्रश्न जरूर आए हैं। आप लोग पिछला पेपर उठा करके देख लीजिएगा और पिछला मॉडल पेपर हमारा देख लीजिएगा, ओके। और इसके अलावा Home Science के लगभग और लगभग हम, अ, जो है बहुत सारी वीडियोस पहले ही अपलोड कर चुके हैं ऑलरेडी 2022 की परीक्षा के लिए, तो वो आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण है, तो उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण होंगे, okay. BA first year 1st semester यानी कि BA 1st semester 2023 में जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। अब की बार यही प्रश्न आने वाले हैं, तो इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप के तरीके का मॉडल पेपर ये होगा और लिखित वाला मॉडल पेपर मैं जल्द ही दे दूंगा, तो परेशान नहीं होना है आपको। आपकी परीक्षा लिखित हो रही है, ऑब्जेक्टिव हो रही है, दोनों दृष्टि से यह वीडियो आपको, आपके लिए हेल्पफुल है, चूँकि इस वीडियो के माध्यम से बहुत ज़्यादा आप जानकारी ग्रहण कर सकेंगे। एक प्रकार से आपका जो वो होगा, कॉन्फिडेंस लेवल, वो थोड़ा सा ऊपर उठेगा जब वीडियो आप अंत तक देखिएगा। तो बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। धन्यवाद। चलिए प्रारंभ करते हैं कक्षा को बिना समय गंवाए हुए। पहला प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपके आ चुका है। पहला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर, देखेंगे सभी जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से देखिएगा। तो चलिए हम जानते हैं आखिरकार कैसे कैसे हम समझ सकते हैं हर एक, अ, पॉइंट्स को। और ये प्रश्न ऐसे होंगे जो कि आप देखिएगा महत्वपूर्ण के साथ साथ ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे भी गए हैं। ऐसे प्रश्न मैंने इसमें समाहित करने का प्रयास किया है <clears throat> और कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। चलिए जानते हैं। पहला प्रश्न आप देखेंगे, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा है, आप सभी लोगों को दिखाई पड़ रहा है। शरीर निर्माण की इकाई है। शरीर निर्माण की इकाई क्या है भाई? आप सभी को पता होगा शरीर, शरीर निर्माण की इकाई को हम क्या कहते हैं, बताइएगा। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? बिल्कुल कोशिका जो होती है उससे शरीर निर्माण होता है। विभिन्न कोशिका मिलकर के क्या करती हैं? विभिन्न कोशिका मिलकर के ऊतकों का निर्माण करती हैं। विभिन्न ऊतक मिलकर के क्या करते हैं? जो है, अंगतंत्र मतलब उसका निर्माण करते हैं। तो जो है आप देखिएगा जो कोशिकाएँ होती हैं उसके मिलने से ऊतकों का निर्माण होता है, ऊतकों के मिलने से अंगक का, अंगतंत्र का इस प्रकार से निर्माण होता है। तो ये फिर शरीर का निर्माण होता है। तो कुल मिलाकर के ये जो कोशिका होती है ये सबसे छोटी इकाई होती है, खास करके शरीर निर्माण की सबसे छोटी इकाई होती है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम्स में प्रश्न पूछता है। और कोशिका की बात की जाए तो ये कोशिका जो होती है शरीर की सबसे सूक्ष्मतम इकाई बोले या वनस्पति और प्राणियों की जो रचना होती है कोशिकाओं से ही होती है। इसके दो भाग होते हैं कोशिकाओं के, एक होता है कोशिका द्रव्य, एक होता है कोशिका नाभिक। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। और कोशिकाओं में पारदर्शी झिल्ली के भीतर एक प्रकार का द्रव्य पाया जाता है जिसे कोशिका द्रव्य कहते हैं, और कोशिका के बीच भाग को नाभिक कहा जाता है। तो इस प्रकार से दोनों भाग मैंने आपको बता दिए। कोशिका द्रव्य में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट ये सब चीज़ें पाई जाती हैं। जैसे कि संश्लिष्ट कार्बनिक पदार्थ हो गए, जल हो गए, अकार्बनिक लवण हो गए, इन सब में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये चीज़ें आपको थोड़ा सा जाननी थी जो कि मैंने बता दी। हो सकता है एक आध प्रश्न और यहाँ से पूछ लिया जाए। ओके, क्लियर हो गई बातें। आगे समझते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार अगला प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। तो इसका उत्तर क्या होगा भाई? ऑप्शन नंबर डी, कोशिका यानी सेल। अगला प्रश्न देखेंगे, कोशिका झिल्ली बनी होती है, बताइए जलीय पदार्थ से, कोशिका केंद्रक से, या जीव द्रव्य से, या कैल्शियम लवण से, बताएँ। तो जो कोशिका झिल्ली बनी हुई होती है वो कैल्शियम लवण से बनी होती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न। अगला प्रश्न देखिएगा सभी लोग, कोशिका के ऊर्जा ग्रह होते हैं। ऊर्जा ग्रह कौन से केंद्रक होते हैं, या राइबोसोम होते हैं, या माइटोकॉन्ड्रिया, या लाइसोसोम, बताइएगा फटाफट से। कोशिका के जो ऊर्जा ग्रह होते हैं वो क्या होते हैं? तो ऊर्जा ग्रह कौन से होते हैं बताने का प्रयास करेंगे। जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वही, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। एग्जाम में प्रश्न ये पूछा गया है लगातार कई बार, तो आप इस प्रश्न को एक बार अपने दिमाग में जरूर रखिएगा, परीक्षा में ये प्रश्न आ सकता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, कोशिका में जनन क्रिया होती है, बताइए केंद्रक के द्वारा होती जनन क्रिया, या कोशिका झिल्ली के द्वारा होती है, या फिर कोशिका द्रव्य के द्वारा, या उपर्युक्त में से किसी के द्वारा नहीं होती है। तो कोशिका द्रव्य में जनन की जो क्रिया होती है वो खास करके केंद्रक के द्वारा होती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा चौथे का। अब देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा है, पांचवा प्रश्न देखेंगे सभी लोग। ओके, पांचवा प्रश्न आप देखिएगा, दिखाई पड़ रहा है आप सभी को, दिखाई पड़ रहा है सभी को भाई। देखिए पांचवा प्रश्न क्या है देखिएगा, और एक बार शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास अपने। प्रत्येक कोशिका जिस पदार्थ की बनी होती है उसे कहते हैं, बताइए। प्रत्येक को जो कोशिका होती है जिस पदार्थ की बनी होती है उस पदार्थ को हम क्या कहते हैं? तो उस पदार्थ को हम जो है प्रोटोप्लाज्म और जीवसार दोनों कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए में मतलब सी में दिया है, ए और बी दोनों करेक्ट आंसर होगा। Option C is right answer. Next प्रश्न आप देखेंगे, पौष्टिक, छठवां प्रश्न, पौष्टिक तत्वों को पचाने वाले सभी अंगों के समूह को क्या कहते हैं? उत्सर्जन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, या पाचन तंत्र, या तंत्रिका तंत्र, बताने का प्रयास करेंगे। तो पौष्टिक तत्वों को पचाने वाले जो सभी अंग होते हैं उनके समूह को हम क्या कहते हैं? पाचन तंत्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पाचन क्रिया में सहायक अंग कौन-कौन से हैं? लार ग्रंथियां बिल्कुल होती हैं, यकृत, पित्ताशय ये भी होते हैं, अग्न्याशय, ये सब पाचन क्रिया में सहायता प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। उपर्युक्त सभी जो तत्व हैं या मतलब कि जो अंग हैं वो सहायता प्रदान करते हैं पाचन क्रिया में। खास करके मुंह से ही पाचन प्रारंभ हो जाता है। तो आपसे पूछे पूछिए मतलब कि, कि आहार नाल में पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है, तो आप क्या बताओगे? मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है। चूँकि मुंह में क्या होती है, सलाइवा होती है, लार होती है, और लार अम्लीय होती खास करके, तो उससे क्या होता है, यही से पचना जो है चीज़ें प्रारंभ हो जाती, भोजन पचना प्रारंभ हो जाते हैं। ओके, आगे देखते हैं। आहार नाल में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? मैंने अभी भी बताया आपको कहाँ से, भाई मुंह से प्रारंभ होती है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। नौवां प्रश्न देखिएगा, पाचन तंत्र के प्रमुख अंग हैं, बताएं। पाचन तंत्र के प्रमुख अंग कौन कौन से? मुंह, आमाशय बिल्कुल दोनों ठीक है, ग्रसनी, ग्रास नली, छोटी आंत, बड़ी आंत, ये सभी पाचन तंत्र के प्रमुख अंग में आते हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे, भोजन को टुकड़ों में परिवर्तित करने का कार्य करते हैं। देखिए रदनक, कृंतक, मोलर्स और प्रीमोलर्स, ये सब दांतों के प्रकार होते हैं। ठीक, तो आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भोजन को जो टुकड़ों टुकड़ों में बांटता है वो दांत का प्रकार कौन सा होता है इनमें से? तो कौन सा दांत का प्रकार होगा भाई? उस दांत के प्रकार को हमको क्या कहते हैं? कृंतक कहते हैं। क्या कहते हैं? कृंतक। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ओके, इस प्रकार से आपकी समझ में कुछ चीज़ें आ रही होंगी, समझ में आ रही होंगी भाई तो फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास अपने। ओके, चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, चलिए ओके। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, छोटी आंत में भोजन का पाचन होता है, बताएं। छोटी आंत में भोजन का पाचन होता है अम्लीय माध्यम में, क्षारीय माध्यम में या उदासीन माध्यम में, या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। इसमें थोड़ा समय लगता है, क्वालिटी थोड़ा सा कम हो गई है, ठीक है। अभी मैं क्वालिटी इसको जो है बढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ, तो परेशान नहीं होना आपको। छोटी ये थोड़ा सा इस स्लाइड में हो सकता है थोड़ा धुंधला दिखाई पड़ा है। तो छोटी आंत में भोजन का पाचन होता है, बताएं। छोटी आंत में भोजन का पाचन होता है अम्लीय माध्यम में, क्षारीय माध्यम में या उदासीन माध्यम में, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, क्षारीय माध्यम में, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। छोटी आंत में भोजन का पाचन जो होता है वो क्षारीय माध्यम में होता है, बी करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिएगा। बारहवां नंबर प्रश्न, फेफड़ों में कितने लीटर गैस धारण करने की अधिकतम क्षमता होती है? तो फेफड़ों में खास करके कितने लीटर जो गैस धारण करने की क्षमता होती है, कितने लीटर तक होती है, कितने लीटर के आसपास, नौ लीटर, ग्यारह लीटर या पाँच लीटर या दस लीटर। तो भाई लगभग पाँच लीटर फेफड़ों में जो है गैस धारण करने की अधिकतम क्षमता कितनी है, पाँच लीटर के आसपास। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। एग्जाम से प्रश्न आपसे बन सकता है। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आ चुका है, देखेंगे सभी लोग। चले अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तेरहवां नंबर प्रश्न है कि ऑक्सीजन का ग्रहण एवं कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन की मात्रा किसके मतलब किस पर निर्भर करती है?
बताएं, ऑक्सीजन का ग्रहण एवं कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन की मात्रा किसके ऊपर निर्भर करता है? हीमोग्लोबिन के ऊपर निर्भर करता है या हृदय की क्रिया पर या फेफड़ों पर या धमनियों पर, किस पर निर्भर करता है? फटाफट से बताइएगा। प्रश्न बड़ा ही धाकड़ है, अच्छा प्रश्न है कि ऑक्सीजन का जो ग्रहण होता है और जो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है, ये किसकी मात्रा पर या किसके ऊपर निर्भर? इसकी मात्रा जो होती है, कितना उत्सर्जन होगा कार्बन डाइऑक्साइड, कितना ऑक्सीजन ग्रहण किया जाएगा, ये, ये कौन निर्धारित करता है, किसके ऊपर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करता है हीमोग्लोबिन के ऊपर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, चौदहवां नंबर प्रश्न है, प्रश्वसन केंद्र। बताएं प्रश्वसन केंद्र क्या होते हैं भाई? तो प्रश्वसन केंद्र की बात की जाए तो डायफ्राम और इंटर जो है इंटरकास्टल पेशियों से तंत्रिका के द्वारा ये संबंधित होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका ए ही करेक्ट हो जाएगा, option number A is right answer. और पंद्रहवां प्रश्न आप देखेंगे सभी लोग, पंद्रहवां प्रश्न है कि प्रत्येक व्यक्ति साधारण श्वास में भीतर जो वायु लेता है वह छोड़ वह छोड़ता है, उसको क्या कहते हैं? तो उसको प्राणवायु कहते हैं, परिशिष्ट वायु या अवशिष्ट वायु या संपूरक वायु। तो इस प्रकार की वायु को हम क्या कहते हैं? इसको हम प्राणवायु के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? प्राणवायु कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। जो व्यक्ति, हम लोग जो अपने नाक से क्या करते हैं या मुंह से, नाक से, वैसे नाक से ही सांस ली जाती है, लेकिन आप मुंह से भी सांस ले सकते हैं, ठीक है। आप नाक बंद करके बड़े आसानी से ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कुत्ते वगैरह लोग आप देखते हैं ज़्यादातर मुंह से ही सांस लेते हैं, हाँफते रहते हैं हमेशा। तो मुंह से सांस लेंगे तो फिर दिक्कत होगी, आप जल्दी थक जाएंगे, आप हाँफने लगेंगे। तो नाक से सांस लेने में क्या होता है, वो नाक जो है एक प्रकार से स्मेलिंग के लिए और सांस लेने के लिए ही बनाई गई है, तो उसका उचित प्रयोग करना चाहिए, हर एक अंग का उचित प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। वो बनाएगा किसी दूसरे के लिए, भगवान ने आपको दिया, उससे आप किसी अलग तरीके का कार्य ले रहे हो तो फिर दिक्कत होगी उससे, ठीक है। तो प्राणवायु जो हम लोग अपने नाक से या मुंह से अंदर हवा लेते हैं वो क्या होती है? प्राणवायु होती है, अर्थात ठीक है, ऑक्सीजन के माध्यम से और भी गैसें जाती है, लेकिन वहाँ पर छंद करके वो अंदर ऑक्सीजन जाती है और फिर बाहर जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल कर आती है, जब वो खून में टहल करके पूरा, और वहाँ से कार्बन को उठाती, कार्बन से क्रिया करती है और इसके बाद में सी ओ टू जाती है, ओ टू और निकलती है सी ओ टू, यानी सी को से क्रिया कर लेती है अंदर। ओके, आगे बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा, सोलहवां प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर, आप क्लियर दिख रहा है आपको? चले, प्रश्न है कि श्वास नली बनी होती है, बताइए श्वास नली बनी होती है जो है कार्टिलेज की बनी होती है या हड्डियों की बनी होती है या पेशियों की बनी होती है या उपरोक्त में से किसी की नहीं बनी होती। तो जो श्वास नली होती है ये कार्टिलेज की बनी होती है, किसकी? कार्टिलेज की बनी होती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे आपकी परीक्षा में आ सकता है। आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर मैं इसीलिए पूरा विस्तार से समझा नहीं रहा हूँ चूँकि मैं चैप्टर वाइज वीडियो इसकी प्रोवाइड करवाने का प्रयास अपने चैनल पर करूंगा, तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और अपनी लाइव क्लास ले सकें यूट्यूब पर ही, ठीक है। और जब भी आपकी लाइव क्लास होगी तो रात के नौ बजे होगी, तो एक बार आप सभी लोग रात के नौ बजे आकर के चैनल पर विजिट विजिट करके आप देख लीजिए कौन सी क्लास लाइव चल रही है। तो sociology, geography, political science, Hindi, Sanskrit और इसके अलावा होम साइंस, ठीक है, एजुकेशन, इकोनॉमिक्स, सभी सब्जेक्ट की क्लासेस हमारे चैनल पर चलती हैं, तो आप सभी लोग आकर के देख सकते हैं और अपनी तैयारी विधिवत तरीके से कर सकते हैं। ओके, सत्रहवां प्रश्न है कि श्वसन तंत्र का अवयव है। ये मैं पहला मॉडल पेपर दे रहा हूँ, इसके बाद में अगर आपकी रिक्वायरमेंट होगी तो मैं और, और परीक्षा तक आते आते आपकी विधिवत तैयारी करवाने का पूर्ण प्रयास मैं करता हूँ। लगातार आप लोगों के अंतिम चरण में जब परीक्षा आती है तो मैं एकदम से पूरा एक्टिव रह जाता हूँ आप लोगों के लिए दिन रात। वैसे आज भी मैं दिन रात मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए हमेशा। और चूँकि इस समय क्या है कि थर्ड सेमेस्टर को पढ़ाना है, फर्स्ट सेमेस्टर आप लोगों को पढ़ाना है और इसके अलावा थर्ड ईयर वालों की भी परीक्षा आने वाली है तो उनको भी पढ़ाना है। हालांकि मैं आप लोगों पर ज़्यादा थोड़ा सा फोकस कर रहा हूँ चूँकि आप लोग अभी नए हैं और आप लोगों को कुछ पता नहीं है। वैसे आप लोगों के लिए खास करके जो दो हज़ार बाईस वाला जो मॉडल पेपर है या दो हज़ार बाईस में जो मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं और जो वीडियोस दी हैं उनको एक बार ज़रूर आप देखिएगा ताकि आपको ये पता लगे कि किस प्रकार से मैंने उसमें पढ़ाया था और आगे चल करके अब मैं सेकंड मतलब कि जब आप लोग फिर से आएँ तो आप लोगों को किस तरीके से पढ़ाऊँगा, तो दोनों वीडियोज़ को देख लीजिएगा एक बार आप। ओके, श्वसन तंत्र के अवयव हैं बताएँ तो श्वसनी, ग्रसनी और फुफ्फुस, ये सब क्या है भाई? श्वसन तंत्र के ही अवयव हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न अठारह नंबर प्रश्न है, हृदय के सभी प्रकोष्ठों में से सबसे बड़ा प्रकोष्ठ कौन सा होता है? बायां अलिंद, दायां अलिंद या बायां निलय या दायां निलय, बताने का प्रयास करेंगे। तो हृदय के सभी प्रकोष्ठों में सबसे बड़ा प्रकोष्ठ जो है वो कौन सा है भाई? वो बायां निलय होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आप देखिएगा, उन्नीस नंबर प्रश्न आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, देखेंगे प्रश्न क्या है कि शरीर का वह संस्थान जो रक्त को शरीर की लघुत्तम इकाई यानी कोशिकाओं तक पहुंचाता है वो क्या कहलाता है? तो शरीर का वह संस्थान जो खून को या रक्त को या ब्लड को शरीर की लघुत्तम यानी छोटी इकाई जो होती है शरीर की सबसे कोशिका, उन कोशिकाओं तक पहुंचाता है, उसको हम क्या कहते हैं? तंत्रिका तंत्र, रक्त परिसंचरण तंत्र, पेशी तंत्र या फिर उत्सर्ज्य तंत्र, क्या कहते हैं? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे, सभी लोगों को पता होगा। तो उस जो है संस्थान को जो कि रक्त को शरीर की लघुत्तम इकाई कोशिकाओं तक पहुंचाता है उसको हम रक्त परिसंचरण तंत्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है बीसवां नंबर, रक्त हृदय से निकल करके समस्त शरीर में चक्कर लगाने के उपरांत पुनः हृदय में लौट आता है, रक्त की इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? रक्त परिभ्रमण, रक्त परिसंचरण या ए और बी दोनों। ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल उसको रक्त परिभ्रमण भी हम कह सकते हैं, रक्त परिसंचरण भी कह सकते हैं। यानी ऑप्शन नंबर सी में अगर दिया है ए और बी तो दोनों करेक्ट आंसर हो सकता है। C option is right answer in this question. Next प्रश्न इक्कीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि श्वेत रक्त कणिका यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स जो होती है उनका दूसरा नाम क्या है? ए, एरिथ्रोसाइट या फिर ल्यूकोसाइट्स या बिंबाणु या जो है थ्रोम्बोसाइट्स बताने का प्रयास करेंगे। जो श्वेत रक्त कणिका होती है, श्वेत रक्त कणिका, ठीक है, यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स, उसका दूसरा नाम क्या है? उसका दूसरा नाम है ल्यूकोसाइट्स। ऑप्शन नंबर बी में ध्यान रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न कई बार आया है तो ऑप्शन नंबर बी बहुत ध्यान से आप लोग एक बार जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, 22 नंबर प्रश्न है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना रक्त होता है? एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना रक्त होता है, यानी कितना खून होता है एक स्वस्थ यानी कि वयस्क मनुष्य के में, स्वस्थ स्वस्थ मनुष्य जो होता है उसमें, तो उसमें लगभग और लगभग छः लीटर के आसपास खून मान सकते हैं आप। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। तेईस प्रश्न आप देखेंगे, तेईस नंबर प्रश्न है, मनुष्य के कितने रक्त समूह पाए जाते हैं? तो मनुष्य के चार रक्त समूह पाए जाते हैं, कौन कौन से? पहला ए, दूसरा ए बी, तीसरा बी और चौथा ओ, यानी कि ए, ए बी, बी और ओ, ये क्या है भाई? ये शरीर में खून जो होते हैं पाए जाते हैं। ओके, क्लियर हो गई बातें? तो क्लियर थोड़ी बातें आपके समझ में आ रही होंगी, अगर नहीं आ रही तो भी बताने का प्रयास करेंगे, मैं विस्तार से आपको हर एक चीज़ को और भी समझाने का प्रयास करूँगा। आगे थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं हम, ठीक है। चले अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि वह कौन सा पदार्थ है जो व्यक्ति के शरीर का पोषण करता है? बताइए, वसा, भोजन, कैलोरी या जल। तो भाई वह कौन सा क्या है, वह कौन सा आपसे पूछ रहा है कि वह कौन सा पदार्थ है जो व्यक्ति के शरीर का पोषण करता है। तो जो भोजन होता है वो शरीर का पोषण करता है। क्या करता है? भोजन जो होता है वो शरीर का पोषण करता है। और भोजन में ही आप देखेंगे तो नाना प्रकार के भोजन होते हैं। जैसे भोजन सात भोज समूह होते हैं। कौन कौन से भोज समूह होते हैं? प्रथम भोज समूह में जैसे हरी पीली सब्जी आ जाती है। द्वितीय भोज समूह में आप देखेंगे विटामिन सी से युक्त फल और सब्जी आती है। तृतीय भोज समूह में अन्य सब्जी आ जाती हैं जितनी बचती हैं। चतुर्थ भोज समूह में दूध और दूध से बने पदार्थ आते हैं। पंचम समूह में भोज समूह में मांस आता है, अंडे आते हैं, दाल, मेवा ये सब आ जाते हैं। छठवें समूह में अनाज और अनाज से बने पदार्थ आते हैं। और सातवें समूह में भोजन के मक्खन, घी, तेल यानी ऑयली पदार्थ आते हैं। तो इस प्रकार से ये भोजन होता है, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। और शरीर में खास करके भोजन का बड़ा महत्व है। अगर संतुलित आहार व्यक्ति को नहीं मिलता तो, तो प्रोटीन यानी कि जितने पोषक तत्व होते हैं वो सब भोजन में पाए जाते हैं। किस पोषक तत्व कौन कौन से होते हैं आपको पता होगा, छः प्रकार के पोषक तत्व होते हैं। कौन कौन से पोषक तत्व जो होते हैं ये भोजन के अंदर विद्यमान होते हैं और वे समस्त पौष्टिक तत्व होते हैं जो कि क्या करते हैं, शरीर का निर्माण करते हैं, ऊर्जा का उत्पादन करते हैं हमारे शरीर में, शरीर की रोगों से हमारी रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार से पोषक तत्व उन्हीं को कहते हैं जो कि भोजन में ऐसे तत्व जो विद्यमान रहते हैं जो कि हमारे शरीर की रक्षा करते हैं, हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, हमारे शरीर को सुडौल, आकर्षक और अच्छा बनाते हैं, हमारे शरीर को बढ़ाने में वृद्धि करते हैं, मदद करते हैं। तो उन सभी तत्वों को हम पोषक तत्व कहते हैं। ओके, पोषक तत्व छः प्रकार के होते हैं। कौन कौन से छः प्रकार भाई? पोषक तत्वों के छः प्रकार। पहला आपका है, पहला तत्व है आपका प्रोटीन, दूसरा तत्व कौन सा है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा तत्व कौन सा है वसा, चौथा है आपका विटामिन, पांचवा तत्व कौन सा है, विटामिन के बाद में आपका क्या आएगा खनिज लवण, और छठवां कौन सा आप रख सकते हो जल। तो ये छह प्रकार के पोषक तत्व होते हैं जो कि भोजन में खास करके पाए जाते हैं। और इसीलिए भोजन जो होता है ये क्या होता है, ये ऐसा पदार्थ होता है जो व्यक्ति के शरीर का क्या करता है, पोषण करता है, चूँकि इसमें छइयों पोषक तत्वों तत्व ऑलरेडी विद्यमान होते हैं। भोजन में जल भी विद्यमान होता है, भोजन में खनिज लवण भी विद्यमान होता है, भोजन में खास करके प्रोटीन्स भी मिलता है, भोजन करने से कार्बोहाइड्रेट्स भी उसमें जो है मिलता है, वसा, विटामिन सब कुछ उसमें भोजन में आपको जो है मिलते हैं। तो इस प्रकार से भोजन जो होते हैं वो क्या होते हैं, भोजन के द्वारा शरीर में ऊर्जा के अलावा तमाम प्रकार के हमको चीज़ें प्राप्त होती है भोजन से। ओके, क्लियर होगी बातें। आगे समझते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है 25 नंबर, पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं? पोषण की कितनी स्थितियां होती हैं? 2, 3, 4 या 5। तो पोषण की स्थितियों की बात की है तो पोषण की 4 स्थितियां होती हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, 26 नंबर प्रश्न है कि जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो वह स्थिति क्या कहलाती है? कुपोषण, अपर्याप्त पोषण या सुपोषण या इनमें से कोई नहीं। तो जब पोषण शरीर की आवश्यकता यानी कि कितनी आवश्यकता किस व्यक्ति को है उसको डिनोट, डिनोट किया जाता है पहले कि हाँ भाई इस व्यक्ति को इतना भोजन चाहिए और इस व्यक्ति को इतना भोजन चाहिए, यानी कि भोजन ये देख करके दिया जाता है कि हाँ किसकी शरीर कैसी है, कितना उसको प्रोटीन की आवश्यकता कितनी है, तो उस प्रकार से प्रोटीन वाले भोजन उसको दिए जाएँ। यानी आहार आयोजन से प्रश्न पूछा था कि आहार आयोजन से आप क्या समझती हैं, वो आपको थर्ड सेमेस्टर में पढ़ना पड़ेगा। तो आहार आयोजन की अगर मैं बात करूं तो यानी कि एक प्रकार से ये व्यवस्था करना कि किस व्यक्ति को कैसा भोजन चाहिए और किस व्यक्ति में शैशवावस्था में भोजन का क्या रूप होना चाहिए, बाल्यावस्था में कैसा होना चाहिए, किशोरावस्था में, प्रौढ़ावस्था में, युवावस्था में किस प्रकार, मतलब इन सभी अवस्थाओं में, वृद्धावस्था में, ठीक है, और खासकर गर्भावस्था और इसके अलावा गर्भावस्था के अलावा जो धात्री अवस्था होती है उन सभी में, यानी कि इन सभी में भोजन का जो तत्व होते पोषक तत्व होते हैं, इनकी अलग-अलग डिमांड होती है, अलग-अलग आवश्यकता होती है। जैसे छोटे बच्चों के भोजन में खास करके प्रोटीन्स की ज़्यादा मात्रा होनी चाहिए, महिलाओं के भोजन में लौह तत्व की जो है एक प्रकार से अधिकता होनी चाहिए, जो व्यक्ति काम कर रहा हो उसको अधिक से अधिक ऊर्जावान भोजन की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से भोजन का एक फिक्स कर लेना कि किस व्यक्ति को कौन सा चाहिए, किस दिन कौन सा खाना बनना है, किस टाइम में कौन सा खाना बनना है, कम पैसे में, कम समय में और कम मेहनत की करके हम किस प्रकार से अच्छा से अच्छा खाना बना करके परोस सकती है, ये होता है आहार आयोजन। बात की जाए यहाँ पर पोषण की, शरीर की आवश्यकता के अनुकूल जब भोजन होता है तो उस प्रकार के भोजन को हम सुपोषण कहते हैं, यानी अच्छा पोषण होता है वही जो कि शरीर की क्षमता के हिसाब से होता है, शरीर की आवश्यकता जितनी है उतनी नीड्स के हिसाब से हम उसको भोजन दें। यानी हमारी कैपेसिटी है कि हम 4 रोटी खाएंगे तो मेरे को 4 रोटी मिले, ठीक है, फलाने बगल में बैठा कोई व्यक्ति है उसको 6 रोटी खाना तो 6 रोटी खाए, और मतलब शरीर के हिसाब से, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप 4 रोटी का ही शरीर है और आप 8 रोटी खा लेंगे तो फिर प्रॉब्लम होगी आपको। तो आहार आयोजन मतलब या फिर पोषण या पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल जो पोषण होता है, ऐसा भोजन देना या ऐसा पोषण करना जो कि शरीर के अनुकूल होता है, ठीक, वो होता है सुपोषण, ठीक है। और अगर शरीर के अनुकूल भोजन नहीं मिलता है, ज़्यादा मिल, मतलब कि कम मिलता है शरीर उससे, तो कुपोषण हो जाता है। ओके, अगला प्रश्न देखेंगे, सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि पौष्टिक तत्व हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, विटामिन, खनिज लवण और जल। देखिए ये सभी जो है क्या है, पौष्टिक तत्व ही हैं। पौष्टिक तत्व यानी कि जो पोषक तत्व हैं ये छह प्रकार के होते हैं, यानी छह ठो होते हैं। कौन कौन से? पहला प्रोटीन, दूसरा कार्बोहाइड्रेट, तीसरा वसा, चौथा विटामिन और पांचवा खनिज लवण और छठवां यहीं पर आप लिख सकते हो जल। ये सब क्या है? ये सब पोषक तत्व ही हैं जो कि भोजन में ऑलरेडी विद्यमान रहते हैं और इनसे हमारे शरीर को ऊर्जा भी मिलती है। इनसे हमारे शरीर जो होता है मतलब कि सुडौल भी दिखता है, अच्छा दिखता है, हमारे शरीर में वृद्धि होती है। हमारे शरीर के जो सेल्स होती हैं, कोशिकाएँ होती हैं, जो ऊतक होते हैं, वो सब टूट जाते हैं जब कभी मतलब कि उनकी एक प्रकार से मतलब उन जब ख़त्म हो जाते हैं, टूट जाते हैं या फिर उनमें कुछ जो है मतलब दिक्कत आ जाती है तो फिर ये मरम्मत करने का प्रयास या मरम्मत करते हैं ये लोग। शरीर को ऊर्जा के अलावा शरीर को एक प्रकार से ऊर्जा और इसके अलावा शरीर को मजबूत बनाते हैं, हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, शरीर की वृद्धि में सहायता प्रदान करते हैं। तो ये सब पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न, शरीर में पोषक तत्वों के कार्य हैं। ऊर्जा प्रदान करना बिल्कुल ठीक है, शरीर क्रियाओं को नियंत्रित करना बिल्कुल, शरीर में वृद्धि करने में सहायता करना, तो ये सभी कार्य हैं किसके? पोषक तत्वों के कार्य हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, शरीर में भोजन का कार्य है, ऊर्जा प्रदान करना बिल्कुल करता है, तंतुओं का निर्माण करना और उनकी टूट फूट की मरम्मत करना बिल्कुल, शरीर की रोग प्रतिरोधकता क्षमता का जो है विकास करना है, ऑप्शन नंबर डी ये भी करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त तो सभी। अगला प्रश्न आप देखेंगे तो ये सब प्रश्न एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं, इनको एक बार जरूर आप लोग रट लीजिएगा। अगला प्रश्न है, ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ हैं। ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ कौन कौन से भाई, यानी कौन कौन से पौष्टिक तत्व ऐसे हैं जो कि ऊर्जा उत्पादन करते हैं, ऊर्जा मतलब कि निकालते हैं। तो इनमें से बात की ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थों में, जैसे कि आप अगर कार्बोहाइड्रेट्स लेंगे, जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज ये सब लेंगे तो आपको ऊर्जा मिलेगी। इसके अलावा और कार्बोहाइड्रेट्स को लेने से और क्या होता है आपको पता ही होगा, कार्बोहाइड्रेट शरीर में ऊर्जा उत्पन्न करता है और शरीर को कार्य करने के लिए शक्ति प्रदान करता है। कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन की भी बचत करता है, क्योंकि यह प्रोटीन पर पड़ने वाले जो ऊर्जा उत्पत्ति होती है उसके बोझ जो होता है ऊर्जा का वो कम कर देता है प्रोटीन की, और वसा के ऑक्सीकरण को भी समान बनाए रखने में सहायता करता है कार्बोहाइड्रेट्स, और भोजन को स्वादिष्ट भी बनाता है। और इसमें आप देखते हैं जैसे कि आप जो ग्लूकोज फ्रक्टोज होता है, या आप आलू का भी खाए हो, या फिर आप जो है मधुमक्खी का जो एक मधु हो गया, गन्ना हो गया, या इसी प्रकार से आप शकरकंद हो गया, या फिर कोई मीठा चीज़ आप खाए होंगे, तो उन सभी में क्या पाया जाता है, जो है ग्लू फ्रक्टोज पाया जाता है। ओके, ये सब सारी सारी चीज़ें क्लियर हो गई। तो इस प्रकार से इन चीज़ों को आपको जानना होगा। प्रोटीन का क्या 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 होता है? प्रोटीन जो होता है शरीर की वृद्धि करता है और विकास करता है। शरीर की जो जब कोशिकाएं टूट फूट जाती तो उसकी मरम्मत करता है। नई कोशिकाओं का निर्माण करने में प्रोटीन ही सहायता करता है, इसीलिए बच्चों को प्रोटीन की आवश्यकता ज़्यादा पड़ती है। ठीक है, इसके अलावा बात की तमाम प्रकार के जो एंजाइम्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, उनके निर्माण में खास करके प्रोटीन की आवश्यकता होती है। और जो है एंटीबॉडी, जो एंटीबॉडीज़ होते हैं उनका निर्माण करता है, जिससे शरीर में रोग जो होते हैं उसको ख़त्म करने की क्षमता, यानी कि शरीर में ऐसी क्षमता का विकसित करना जिससे शरीर में अगर कोई रोग हो तो आपकी जो रोग, रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसके द्वारा ही उस रोग का निपटारा कर दिया जाए, ठीक है। तो एंटीबॉडीज़ का निर्माण करने में प्रोटीन ही मदद करती है। तो इस प्रकार से ये प्रोटीन के कार्य। पानी का ये कार्य होता है कि शरीर में क्या करता है पानी, कि विभिन्न अंगों व द्रवों की रचना करता है और उसमें भाग लेता है। पानी क्या करता है, एक अच्छे घोलक के रूप में कार्य करता है और ताप नियंत्रक के रूप में भी कार्य करता है। पानी शरीर के पोषक तत्वों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाता है, ठीक। और संधियाँ जो होती हैं शरीर में, खास करके जो जोड़ होते हैं आंतरिक अंगों के, उसके लिए स्नेह का कार्य यानी ग्रीस का काम करता है एक प्रकार से जो जल होता है। तो इस प्रकार से पानी के भी अपने सारे बहुत सारे कार्य हैं। तो इस और विटामिन तो आपको पता ही होगा, विटामिन क्या करते हैं, आयोडीन और या जो वो होते हैं, क्या करते हैं खास करके, जैसे तमाम प्रकार के जो खनिज लवण होते हैं, जैसे आपका आयोडीन हो गया, तो आयोडीन जो होता है ये सब जो है हार्मोन्स या फिर ऊर्जा को एक प्रकार से पची पचे करने में, जब आप कोई चीज़ खा लेते हैं तो ये सब पचाने में, वृद्धि और विकास करने में, गर्भावस्था वगैरह में आयोडीन का एक प्रकार से उपयोगी होता है। तो कुल मिलाकर के आप देखेंगे कि हर एक पोषक तत्वों का अपना एक महत्व है और अपनी एक विधि है। आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछता है कि कार्बोहाइड्रेट्स का सूत्र क्या होता है। कार्बोहाइड्रेट्स आपको पता होता है, इसमें कार्बन के छः परमाणु होते हैं, हाइड्रोजन के बारह परमाणु होते हैं और ऑक्सीजन के छः परमाणु, अर्थात C six H twelve O six. जब भी आप देखिएगा तो इसका मतलब क्या होता है, ये उसका सूत्र होता है C six H twelve O six. ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों का सूत्र होता है। खास करके कार्बोहाइड्रेट्स का सामान्य सूत्र भी ये मान सकते हैं कि C C N H two N O N, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। यानी जब छः कार्बन के परमाणु होंगे और छः ही ऑक्सीजन के परमाणु होंगे तो हाइड्रोजन के दुगुना परमाणु होंगे, यानी बारह होंगे। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो समझते हैं हम आगे। तो यानी ये सभी ऐसे पदार्थ हैं जो कि कार्बोहाइड्रेट्स, वसा और प्रोटीन, ये हमारे शरीर में ऊर्जा प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होता है। अगला प्रश्न हम देखेंगे इकतीस नंबर है, शरीर निर्माण में सहायक पौष्टिक तत्व कौन से हैं? शरीर निर्माण में सहायक पौष्टिक तत्व कौन कौन से हैं? शरीर निर्माण में कौन कौन सी चीज़ें मदद करती हैं भाई, आप सभी को पता होगा। क्योंकि शरीर निर्माण में मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि शरीर निर्माण में सहायता प्रदान करने वाले जो पौष्टिक तत्व हैं उनमें प्रोटीन आता है। चूँकि अभी मैंने बताया प्रोटीन का इसलिए नाम आता है चूँकि जब बच्चों को हम प्रोटीन ज़्यादा देंगे तो उनका शरीर अच्छे तरीके से विकसित होगा। ऑप्शन नंबर इसका डी होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, सुरक्षात्मक आहार कौन सा? अंडा, खमीर, अनाज या दालें। तो सुरक्षात्मक आहार की बात की है तो खास करके अंडे को सुरक्षात्मक आहार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगर नहीं खाते होइएगा तो मत खाइएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, अंडा खाने की कोई ज़रूरत भी नहीं है।
अगला देखिएगा, प्रोटीन दूध में किस रूप में पाई जाती है, बताएं। केसीन के रूप में या जो है एल्यू जो है एल्ब्यूमिन के रूप में, ग्लूटीन के रूप में या आयोन के रूप में, बताइए। प्रोटीन जो होता है दूध में किस रूप में पाई जाती है, फटाफट से बताइएगा। तो प्रोटीन जो होती है दूध में, खास करके जो है दूध में जो प्रोटीन की मात्रा होती है केसीन के रूप में विद्यमान रहती है। किसके रूप में? केसीन के रूप में विद्यमान रहती है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, सभी लोग लगा दीजिएगा ए। अगला प्रश्न सभी लोग बताएं क्या करेक्ट आंसर होगा। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि प्रोटीन की कमी का प्रभाव है, बताएं। स्कर्वी, रतौंधी, रिकेट्स या क्वासियोरकर। वैसे खास करके आपको बताऊं प्रोटीन की कमी से खास करके इसमें से जो स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से कारण होता है, रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है, रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है, ठीक है, विटामिन सी, विटामिन ए और विटामिन जो है डी आपका रिकेट्स सूखा रोग। जबकि क्वासियोरकर जो होता है ये प्रोटीन की कमी से होता है। बाकी तीन जो है विटामिन की कमी से होने वाले रोग हैं और प्रोटीन की कमी से क्वासियोरकर नामक का रोग हो जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बहुत ध्यान से ये प्रश्न याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, लगातार परीक्षा में पूछा गया है, तो बाद में मत कहिएगा सर जी आपने इंपॉर्टेंट बताया नहीं। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको रट लीजिएगा। प्रोटीन दूध वाला ये केसीन ये भी रट लीजिएगा एकदम से, सुरक्षात्मक आहार ये रट लीजिएगा, ओके। और ये शरीर निर्माण में सहायक पौष्टिक तत्व तो प्रोटीन ये भी याद रख लीजिएगा, ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य तत्वों में ये तीन नाम, ठीक। ये सब ऐसे प्रश्न हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं और ऐसे ही प्रश्नों को हमने समाहित किया है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक। तो इन सभी प्रश्नों को एक बार आप लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास, ताकि सभी आप आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सभी लोग पढ़ लें और उनका नंबर अच्छा हो। अब इसमें थोड़ा सा ईर्ष्या वाला जो भाव होता है खास करके होता है, खास करके जब आप पढ़ाई कर रहे होते तो कि मैं ज़्यादा पढ़ लूँ, थोड़ा सा कम पढ़ ले, मर्दई या फिर एक प्रकार से बात की जाए जिसमें टैलेंटता या खास करके आप के अंदर जब एक प्रकार से गट्स तभी माना जाएगा जब आप क्या करेंगे, अपने प्रतिद्वंदी को भी जैसे कि निहत्थे पर वार नहीं करना चाहिए। अगर कोई आपका मतलब कि प्रतिद्वंदी है, पढ़ा लिखा नहीं, तो फिर आपका मतलब क्या है, आप उसको भी पढ़वाइए। आप फिर देखिए कि उसमें से आप कितना पढ़ रहे हैं और वो कितना पढ़ रहा है, अपने दिमाग का प्रयोग वो कितना कर पा रहा है और आप कितना कर पा रहे हैं। अर्थात जब भी आप पढ़ाई करने बैठे कंपटीशन ज़रूर रखें। कंपटीशन से क्या होता है, पढ़ाई अधिक मात्रा में होती है और आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। ओके, तो क्लियर होगी बातें। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि प्रोटीन प्राप्ति के उत्तम साधन है, बताएं। मांस, मछली, अंडा। तो ये सभी जो है प्रोटीन प्राप्ति के उत्तम साधन होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। लेकिन वास्तविक रूप से ये सारी चीज़ें खानी नहीं चाहिए, मेरे हिसाब से खानी नहीं चाहिए, क्योंकि यह मांस मछली खाने की प्रथा तब चली जब अनाजों की उत्पत्ति नहीं थी, यानी जब मनुष्य ये नहीं जानता था कि अनाज हम कैसे पैदा कर सकते हैं, यानी हम ऊर्जा के जो संसाधन है, जो हमारे मतलब कि भोजन है, जब वो, वो लोग भोजन बनाना नहीं जानते थे, यानी कि जब मनुष्य के पास दिमाग नहीं था, वो कुछ नहीं जानता था, एकदम से आदिवासी था, तब वो मांस वगैरह खाता था, ठीक है, जब उसके पास दिमाग नहीं था। और जब मनुष्य ने दिमाग के तरीके से तमाम प्रकार के जो है नए नए फूड्स का खोज कर लिया तो उसमें मांस मछली खाने की क्या आवश्यकता है, अंडे खाने की क्या आवश्यकता है, जब समोसा जलेबी और जो है बड़े बड़े अच्छे अच्छे जो है पिज़्ज़ा बर्गर तमाम प्रकार के जो है नए नए मतलब पोषक तत्व के अलावा या मतलब कि भोजन की तो तमाम प्रकार के इतने व्यंजन पड़े हैं शाकाहारी में, बत्तीस सौ छत्तीस सौ प्रकार के व्यंजन की खोज हो चुकी है, तब काहे के लिए अंडा मछली मीट मुर्गा खा रहे हो, इसमें फिर दिक्कत है। तो ये आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अगर ना खाएँ ज़्यादा बेटर रहेगा। जितनी बीमारियाँ होती हैं, मान लेते हैं कुछ आपने मांस खाई, मछली के अंदर बहुत सारी बीमारियाँ मान लेते हैं होती हैं, तो वो बीमारियाँ आपके अंदर भी आएंगी, ठीक है, भले उसको तल भून करके खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मसाले का प्रयोग करते हैं, तेल और उसमें ज़्यादा डालते हैं, तो उससे शरीर पर ही इफेक्ट पड़ता है। आप सादा भोजन खाइएगा, शाकाहारी भोजन खाइएगा, एकदम से मस्त रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। भले आप थोड़ा सा दुबले पतले दिखेंगे, लेकिन आपके अंदर ऊर्जा की क्षीणता नहीं आएगी, आपको बीमारी अधिकतर नहीं होगी, ठीक है। जो बीमारी आती है कि तीसरे दिन जो है सर दर्द कर रहा है, पेट दर्द कर रहा है, ये है वो है, दुनिया भर का ये पथरी आज निकली, वो निकली, वो निकली, दुनिया भर का जो आजकल टिटिम चल रहा है, डॉक्टर लोग एक प्रकार से एकदम से मतलब हमेशा आप जाइएगा डॉक्टर के जो है वहाँ पर तो एकदम से भीड़ लगी रहेगी, लगेगा कि क्या एक प्रकार से सारे लोग बीमार ही हैं। आप अस्पताल में जाकर जाइएगा कभी तो लगेगा सारे लोग बीमार ही हैं। तो ये बात ध्यान रखिएगा, इसको थोड़ा सा आप लोग देखें ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, क्लियर हो गई बातें। यानी कि जब भी आप कोई चीज़ खाएं तो सोच समझ करके खाएं, जो है आन तड़ान ना खा लें, जो भी मिले बस वही लाओ निपटाए दिए एकदम से। तो मांस मछली अंडा इन सब का परित्याग करें मेरे हिसाब से। मैं कह रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग करेंगे ही, आपकी इच्छा है तो खाइएगा, मैं ज़्यादा उसमें इंटरफेयर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से शाकाहारी भोजन इज़ द बेस्ट भोजन। जब जो है शाकाहार का मतलब विकास हो चुका है तो फिर उसमें मांसाहारी खाने की आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, छत्तीसवां नंबर प्रश्न आप देखिएगा। प्रश्न क्या है कि कार्बोहाइड्रेट्स प्राप्ति के साधन है, बताएं। कार्बोहाइड्रेट्स प्राप्ति के साधन है, बताएं। आलू, अरबी या जिमीकंद। आलू समझते हैं, आलू तो सभी लोग जानते हैं। अरबी माने होता है घुइया, जानते हैं घुइया, तो अरबी यानी घुइया, और जिमीकंद भी होता है इसी प्रकार से। ये सब अंदर प्राप्त होने वाले। तो कार्बोहाइड्रेट्स की प्राप्ति के ये सभी साधन हैं, इन सभी में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा आप देखेंगे तो मिलेगी। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकता, देखिए सैंतीसवां नंबर प्रश्न है, कार्बोहाइड्रेट्स के प्रमुख कार्य हैं, बताइए। शरीर की रोग निरोधक क्षमता बढ़ाना, शरीर के में चिकनाई उत्पन्न करना, अस्थियों को मजबूत करना या शरीर में ऊर्जा और शक्ति उत्पन्न करना। तो कार्बोहाइड्रेट्स की प्रमुख कार्य की अगर मैं बात करूं तो शरीर में ऊर्जा और शक्ति दोनों को उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। आपके पेपर का नाम क्या है मैं बता दूं, आप परेशान हो रहे होंगे कि सर जी क्या पढ़ा रहे हो। तो पोषक के मूल तत्व और मानव विकास, ये बीए प्रथम वर्ष गृह विज्ञान प्रथम सेमेस्टर में आपको पढ़ना होता है। Fundamentals of nutrition and human development. Okay, clear हो गई बातें। तो ये आपके पेपर का नाम है।
अगला पॉइंट आप देखेंगे, अगला प्रश्न है कि वसा की अधिकता से रोग हो जाता है, बताएं। वसा की अधिकता यानी कि अगर आप वसा माने होता है फैट, तो आप ज़्यादा फैटी चीज़ खाएंगे तो क्या हो जाएगा, शरीर, एक मिनट, हाँ, वसा की अधिकता से कौन सा रोग हो, मतलब कि कौन सा रोग हो जाएगा, क्वाशियोरकर होगा या चर्म रोग होगा या फिर जीरोसिस कंजक्टाइवा रोग होगा या फिर ओबेसिटी नामक रोग होगा, बताने का प्रयास करेंगे। तो वसा की अधिकता से जो रोग होता है वो ओबेसिटी नाम का, option number D correct answer होगा, ओबेसिटी नाम का रोग। अगला प्रश्न देखेंगे, उनतालीस नंबर प्रश्न है, वसा के कार्य हैं, शरीर के कोमल अंगों की रक्षा करना, बिल्कुल ये वसा का काम है, ठीक है। शरीर को ऊर्जा भी वसा प्रदान करती है, ठीक है। ताप के कुचालक का कार्य करती है, बिल्कुल करती है। Option number D correct answer लगा दीजिएगा, उपयुक्त सभी, यानी वसा के कार्य हैं बिल्कुल, और जब भी यहाँ पर हैं दिखे यानी कि ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट आंसर होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। बात ध्यान रखिएगा, जब भी किसी से मतलब किसी प्रश्न में आपसे खास करके ये पूछा जाए कि वसा के कार्य हैं, प्रोटीन्स के कार्य हैं, ठीक है, या फिर विटामिन्स के कार्य हैं, या फिर और भी चीज़ पूछे इनके कार्य हैं, जल के कार्य हैं, खनिज लवणों के कार्य हैं, कैल्शियम के कार्य, पोटेशियम के कार्य, ठीक है, लौह तत्वों के कार्य, तो इस प्रकार से जब आपसे पूछेगा कार्य पूछे, विशेषता पूछे, लाभ पूछे, हानि पूछे, तो जब भी ऐसा पूछेगा और लास्ट में आपको हैं दिखे, इसका मतलब option number D correct answer होगा, उपर्युक्त सभी। ओके, नब्बे परसेंट चांस आपका होता है करेक्ट आंसर होने का, नब्बे क्या निन्यानवे परसेंट, एक आध परसेंट आपका गलत हो सकता है, बाकी निन्यानवे परसेंट ये ट्रिक फॉलो कर लीजिएगा। अगर आपको नहीं याद है और उस सिचुएशन में आप पड़ गए कि अब क्या करना है, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, आंख मूंद करके आपका प्रश्न सही होगा। चार प्रश्न में से या सौ प्रश्न में से आपका एक आध ही गलत हो सकता है, बाकी नब्बे निन्यानवे वैसे आपके सही होंगे। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। और एग्जाम से लगभग और लगभग पाँच से दस प्रश्न ऐसे हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, ऊपर सभी वाले, और उनमें से लगभग अगर पाँच पूछे गए तो चार करेक्ट होता है, दस पूछे गए तो उसमें से नौ करेक्ट ही होता है, मतलब कि वो डी ऑप्शन ही होता है। चालीस नंबर पर देखिएगा, विटामिन हमारे शरीर को कैसा बनाते हैं, कमज़ोर बनाते हैं या मोटा तगड़ा बनाते हैं, शक्तिशाली या स्वस्थ बनाते हैं, बताइए। तो विटामिन जो होते हैं खास करके वो हमारे शरीर को कैसा बनाते हैं भाई, विटामिन जो हमारे शरीर को होता है वो स्वस्थ बनाते हैं। आप देखिएगा विटामिन ए की कमी से जो होता है बहुत सारे रोग हमारे शरीर में हो जाते हैं। विटामिन जो है दो प्रकार की होती हैं, एक तो वसा में घुलनशील विटामिन और एक जल में घुलनशील विटामिन। जो वसा में घुलनशील विटामिन होती हैं खास करके उनकी अगर मैं बात करूं तो वो वसा में घुल जाती हैं। जैसे कि वसा में एक कीड़ा आप देखिएगा, कीड़ा जो होता है, कीड़ा शब्द याद रखिए, के ई डी ए, ये आप एक ट्रिक याद रखिएगा, कीड़ा, कीड़ा जो होता है ये जल में नहीं, आप देखिएगा जब वसा में इसको डुबोएंगे तब ये डूबेगा, यानी कि वसा में घुल जाएगा कीड़ा। वैसे मान लेते हैं, ट्रिक मान लीजिए, एक गिलास में मैंने पानी रखा और एक गिलास में मैंने वसा रख दिया, ठीक है, ये वसा का गिलास है, ये मान लेते हैं कि पानी का गिलास है।
तो पानी में घुलनशील विटामिन जो होगा ये कीड़ा नहीं होगा, चूँकि कीड़ा को पानी में डालेंगे तो नहीं डूबेगा, वो उसी में तैरने लगेगा, और वसा में डाल देंगे तो वो डूब जाएगा नहीं, घुल जाएगा। तो के विटामिन के, vitamin E, vitamin D, vitamin A, यानी vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये सब वसा में घुलनशील विटामिन है। किसमें? वसा में घुल जाते हैं। जबकि जो विटामिन जो है जैसे विटामिन ए हो गया आपका, और जो विटामिन बच रहा है विटामिन बी हो गया, सॉरी विटामिन बी हो गया, और भी जो विटामिन ए जैसे कीड़ा हो गया, विटामिन ए बी, ठीक है, सी, तो विटामिन सी इसमें यानी कि विटामिन बी और विटामिन सी, ये सब, और विटामिन आप देखिएगा कि तो इसमें ही आ गया। तो ये सब जितने विटामिन बाकी बच रहे हैं, यानी कीड़ा आप ध्यान रखिएगा कि वसा में घुलते हैं, यानी के, ई और डी और ए, कीड़ा विटामिन जो होता है कीड़ा, तो कीड़ा विटामिन यानी कीड़ा समझ रहे हैं, विटामिन मतलब ट्रिक बनाई है मैंने एक, मतलब कि vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये चार विटामिन हैं जो कि आपकी वसा में घुलनशील है, और बाकी जितनी विटामिन आपकी बच रही हैं, और बी के संयुक्त परिवार vitamin B one, B two, B twelve, ये सब विटामिन जो है, विटामिन बी सिक्स, तो ये सब विटामिन जो हैं ये जल में घुलनशील विटामिन है। तो आप ध्यान रखिएगा हमेशा, ठीक है। एग्जाम में प्रश्न बहुत अधिक मात्रा में ऐसे कंफ्यूज करेगा, तो इससे लगभग आपके दो या तीन प्रश्न तैयार हो जाएंगे विटामिन को लेकर के। ओके, विटामिन की बात की, विटामिन ए का नाम होता है रेटिनॉल, आप ध्यान रखिएगा बड़े ध्यान से। विटामिन के बारे में कुछ और प्रश्न मैं बता दे रहा हूँ, सुन लीजिएगा। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, आपसे प्रश्न पूछा जाता है। विटामिन ए कहाँ पर पाया जाता है? तो टमाटर में, चुकंदर में, हरी सब्जियों में पाया जाता है, लाल गाजर में पाया जाता है, दूध में, अंडा में, मछली में, इन सब में पाया जाता है, ठीक है। मछली के तेल में, मछली में नहीं, मछली के तेल में पाया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इससे कमी होने वाले रोग जो होते हैं, जैसे कि नेत्रों में रतौंधी हो जाता है, और इसके अलावा त्वचा सूख करके कड़ी हो जाती है, वृद्धि रुक जाती है शरीर की, ठीक है। और ख़ास करके नेत्र, त्वचा और दांत, इसको स्वस्थ रखने में विटामिन ए मदद करती है और इसकी वृद्धि में भी सहायता प्रदान करती है। विटामिन बी की अगर मैं बात करूं तो विटामिन बी की खास करके vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five, vitamin B twelve, ये सब विटामिन बी के प्रकार हैं। तो विटामिन बी वन का नाम है रासायनिक थायमीन, विटामिन बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का नाम है पेंटोथेनिक एसिड, विटामिन सी मतलब विटामिन बी फाइव का नाम है नाइसिन, विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है साइनोकोबालामिन, ठीक है। तो ये विटामिन के कुछ प्रकार हैं विटामिन बी के। तो विटामिन बी की खास करके बात की तो बेरी बेरी रोग होता है विटामिन बी की कमी से, भूख कम लगती है, तंत्रिका तंत्र अस्वस्थ हो जाता है, ठीक है। विटामिन बी टू की कमी से जो रोग होता है, जैसे मुख के रोग होते हैं, ओठ के रोग होते हैं, तो स्वस्थ मतलब कि जो फट जाते हैं ओठ वगैरह, आंखें कमज़ोर हो जाती है, त्वचा सूख जाती है, शारीरिक वृद्धि रुकने का काम विटामिन बी थ्री की कमी से होता है, ठीक है। त्वचा सूख जाना मतलब कि विटामिन बी के लगभग एक ही का रोग होते हैं, और इसके अलावा और भी रोग होते हैं लेकिन उसी से जुड़े जुड़े रोग। अब अगला आता है विटामिन सी। विटामिन सी की अगर बात करें हम, विटामिन सी देखिएगा, विटामिन सी, विटामिन सी जो होता है इसको अंग्रेज मतलब कि रासायनिक नाम इसका है विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल कुछ भी बोलें आप, तो ये नींबू में, संतरा में, टमाटर में, पपीता में, अना जो है अनानास में, इन सभी पाई जाती है, ठीक है। और संक्रामक रोगों से जो है बचाना हुआ, स्फूर्ति लाना हुआ शरीर में, ताजगी देना हुआ शरीर को, तो विटामिन सी जो होती है ये शरीर में ताजगी लाती है। और इससे कौन सा विटामिन सी की अगर कमी हो जाती है आपके शरीर में तो स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, क्लियर हो गई। विटामिन बी में आप देखिए इसे अनाज में, दालों में, ठीक है, यकृत, अंडा, मांस, हरी पत्तेदार सब्जियां, मतलब इन सभी में पाए जाते हैं खास करके। विटामिन डी की अगर मैं बात करूं, विटामिन डी की, तो विटामिन डी में अगर मैं आप देखिएगा विटामिन डी, विटामिन डी जो होता है इसको जो है रासायनिक नाम इसका है कैल्सीफेरॉल, और इस जिसे मछली के तेल में पाया जाता है विटामिन डी, यकृत और अंडे की जर्दी में पाया जाता है, मक्खन में, पनीर में, घी में, दूध में विटामिन डी पाया जाता है। और दांतों और हड्डियों में, में को स्वस्थ रखने में विटामिन डी मदद करता है। बच्चों में सूखा रोग हो गया, रिकेट्स रोग हो गया, और इसके अलावा स्त्रियों में आस्टोमले जो है मेलेसिया रोग हो गया, ये सब किससे होता है? विटामिन डी की कमी से। विटामिन डी सबसे अधिक अच्छा स्रोत विटामिन डी का जो है वो खास करके सूर्य का प्रकाश है। ओके, बात ध्यान रखिएगा। अगला है आपका विटामिन जो है ई। विटामिन ई की अगर मैं बात करूं तो विटामिन ई को जो है रासायनिक नाम इसका है टेकोफेरॉल। टेकोफेरॉल की अगर बात की है तो ये अंकुरित गेहूं, हरी पत्तेदार सब्जियां, सोयाबीन का तेल, दूध, मक्खन, अंडा, अंडे का जर्दा जो होता है उसमें, टमाटर, मटर, केला, इन सभी पाया जाता है। और ये जनन क्रियाओं में सहायता प्रदान करता है विटामिन ई जो होता है। जननांग जब बेकार हो जाते हैं, जनन के अंग जो होते हैं उस अंगों के मदद के मतलब कि उसको बनाने में, उसके मरम्मत करने के लिए विटामिन ई का प्रयोग, अगर विटामिन ए आप लेते हैं तो आप जनन क्रियाओं में सहायता मिलेगी आपको। मा, इसके अलावा मासिक धर्म को नियंत्रित करना हुआ तो भी विटामिन ई की आवश्यकता होती है। माँ के दूध की मात्रा को बढ़ाने के लिए विटामिन ई की आवश्यकता होती है, यानी कि जब आप अंकुरित गेहूँ खाएंगे, हरी पत्तेदार सब्जियाँ खाएंगे, सोयाबीन का तेल जो है प्रकार से, तो ये सब बहुत मदद करेगी, ठीक है। सोयाबीन ऑयल आप समझते हैं, जो रिफाइंड ऑयल होता है वही, ठीक। तो ये सब चीज़ें। अगला है आपका विटामिन के। विटामिन के की का आपका नाम जो है आप लोगों ने सुना ही होगा। विटामिन के को रासायनिक तरीके से, यानी रासायनिक नाम इसका क्या है, फ्लाइको जो है फाइलो फाइलोक्विनोन, ठीक है। तो फाइलो मतलब फाइलोक्विनोन ये किसका नाम है? विटामिन के का रासायनिक नाम है। टमाटर में, हरी पत्तेदार सब्जियों में, अंडे की जर्दी में, फूल गोभी में विटामिन के अधिक मात्रा में पाया जाता है। रुधिर का यानी खून का थक्का बनने में मदद करता है ये विटामिन के। और हीमोफीलिया नामक रोग हो जाता है इसकी कमी के कारण से, रक्त यानी रक्त का थक्का नहीं बनता तो इसके कारण से हीमोफीलिया रोग हो जाता है। हीमोफीलिया रोग में होता यह है कि जब आप आपका शरीर कहीं पर कट जाता है तो खून लगातार बहता ही रहता है और खून रुकता नहीं है। तो जब खून नहीं रुकता है, क्यों नहीं रुकता? क्योंकि रक्त का थक्का नहीं बनता है। और आपका अगर अभी शरीर कहीं पर कट जाए तो क्या होता है कि आप देखिए सफ़ेद सफ़ेद एक रक्त का थक्का बन जाता है, खून बहता मतलब बहता हुआ जो रहता है वो रुक जाता धीरे धीरे। जब कट जाता है, आप कभी देखिएगा कटा हुआ, मतलब कि जब देखेंगे आप कभी कटा हुआ होगा तो पता होगा आपको।
खून रुक जाता थोड़ी देर में, ज़्यादा देर नहीं बहता है, नस वस कटती तो फिर खून बहता रहता है। बाकी अगर मांस पे कटेगा तो रक्त का थक्का बन जाएगा। विटामिन के जो होता है तुरंत उस पर कार्य करेगा और वो रक्त का थक्का बनाएगा और वो खून को रोक देगा। लेकिन ऐसा जब विटामिन के की कमी होगी आपके अंदर तो क्या होगा, रक्त का थक्का नहीं बनेगा, यानी खून बहता रहेगा और व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है इस मामले में, ठीक है। इसीलिए तो आप देखते हैं जो, जो लवर होते हैं, खास करके जो प्यार करने वाले जो युगल होते हैं, वो नस वगैरह काटते हैं, हाथ की जो आगे होती है। ऐसा करना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, बहुत गलत काम है ये, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से चीज़ें क्लियर हो गई आपकी विटामिन के बारे में। मतलब विटामिन के बारे में कुछ मैं चीज़ें मैंने बता दी जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थी। आगे समझते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। चलिए अगला प्रश्न आप देखेंगे तो विटामिन से बनने वाले ये सब बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि मैंने आपको बता दिया। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। आपसे चले प्रश्न क्या है, प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न आपका क्या है, तो विटामिन हमारे शरीर को क्या बनाता है भाई, विटामिन हमारे शरीर को स्वस्थ बनाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि विटामिन ए के अभाव में बच्चों में कौन सा रोग होता है, रतौंधी होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। विटामिन सी की कमी से जो रोग होता है, विटामिन सी की, की कमी से, देखिए विटामिन बी की कमी से होता है आपका बेरी बेरी, विटामिन डी की कमी से होता है, मतलब विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, यानी ए और बी ए हो गया। रिकेट्स जो होता है वो विटामिन डी की कमी से होता है, यानी बच्चा स्कर्वी, तो स्कर्वी जो होता है विटामिन सी की कमी से होता है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये सभी को रोग, विटामिन से होने वाले जो रोग होते हैं इनको जरूर याद कर लीजिएगा। एग्जाम में लगभग चार से पाँच नंबर आपके तैयार हुए, पाँच नंबर तो कन्फर्म है आपके ऑब्जेक्टिव में तैयार होते हैं, और लिखित में बात की तो दस नंबर का, पंद्रह नंबर का आप देखिएगा यहाँ से प्रश्न आएंगे विटामिन से। अगला प्रश्न, विटामिन ई का प्रमुख कार्य क्या है बताएं। विटामिन ए का प्रमुख कार्य है कि नेत्रों की ज्योति को बढ़ाता है। बिल्कुल, नेत्रों की ज्योति को कौन बढ़ाता है, विटामिन, सॉरी विटामिन ई का नहीं, ये विटामिन ए का काम है, ठीक है। विटामिन ई का क्या करता है, मैंने आपको बताया था विटामिन ई जो होता है वो क्या करता है, मैंने अभी अभी आपको बताया था, आप सभी को पता होगा, जो जनन अंग होते हैं उनको मरम्मत करने के लिए, उनको एक प्रकार से अच्छा बनाने के लिए विटामिन ई का हम सेवन करते हैं। विटामिन ए प्रजनन शक्ति को बढ़ाती है, क्या बढ़ाती है, प्रजनन शक्ति को बढ़ाती है। तो ये विटामिन ई बहुत महत्वपूर्ण, आजकल सभी अधिकतर लोग ये इसको यूज करते हैं खास करके, ठीक है। तो विटामिन सी की बात की जाए तो प्रजनन शक्ति को बढ़ाने के लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। चवालीस नंबर प्रश्न है, विटामिन सी पाया जाता है मक्खन में, घी में, तेल में, नींबू में। तो विटामिन सी जो होता है किसमें पाया जाता है भाई, विटामिन सी से की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है। विटामिन सी जो होता है किसमें पाया जाता है, नींबू में खास करके पाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, विटामिन डी की रासायनिक प्रकृति है बेरी बेरी, कैल्सीफेरॉल या टेकोफेरॉल या नेक जो है नेफ्थोक्विनोन, बताएं। विटामिन डी की रासायनिक प्रकृति यानी रासायनिक नाम पूछ रहा है आपसे। तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, ठीक है। और खास करके बात किए जो कैल्सीफेरॉल है विटामिन डी का रासायनिक नाम है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, छियालीस नंबर प्रश्न है, आपकी परीक्षा की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है, ठीक, रट लीजिएगा इन सभी प्रश्नों को आप सभी लोग।
प्रश्न है कि खनिज लवण के निर्माणकारी कार्य हैं। खनिज लवण के निर्माण, निर्माणकारी कारी कार्य जो हैं वो कौन से भाई? हीमोग्लोबिन का निर्माण करना या दांत एवं अस्थियों का निर्माण करना या थायरॉक्सिन का निर्माण करना या फिर ये सभी काम है, बताएँ। तो खनिज लवण का जो निर्माणकारी कार्य है ये सभी चीज़ों का काम करता है, यानी हीमोग्लोबिन का निर्माण में भी सहायता करता है। दांत और अस्थि यानी कि जो दांत होते हैं और हड्डी होती है उसके निर्माण में भी खनिज लवण में से कैल्शियम की मदद से होता है। इसके अलावा थायरॉक्सिन का निर्माण, ये सभी ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, ऊपर सभी। ठीक है, देखिए चूंकि यहाँ पर देखिए मैंने जो ट्रिक बताई थी यहाँ पर है लिखा कार्य है, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखिएगा, सैंतालीस नंबर प्रश्न है, कैल्शियम के अवशोषण में सहायक कारक है, बताएँ। सहायक कारक हैं, हैं लिखा है तो आपको पता लग गया कि डी ही होगा, तो अब मैंने लगा दिया डी। लेकिन अब पढ़ लेते हैं प्रोटीन बिल्कुल कैल्शियम के अवशोषण में सहायता प्रोटीन बिल्कुल करता है, विटामिन डी बिल्कुल, फास्फेट्स और जो है फाइटिक एसिड बिल्कुल, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखिएगा, अड़तालीस नंबर प्रश्न है, फास्फोरस के शोषण का कार्य कहाँ संपन्न होता है? तो फास्फोरस के, फास्फोरस के शोषण का जो कार्य होता है वो छोटी आंत में या बड़ी आंत में या यकृत में या भोजन नाल में। तो फास्फोरस के शोषण का कार्य जो होता है कहाँ संपन्न होता है? तो वो छोटी आंत में ही संपन्न होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। याद रख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, आयोडीन का कार्य है। देखिए यहाँ पर आयोडीन का कार्य है पूछा गया है, आयोडीन का क्या कार्य है, लेकिन फिर भी यहाँ पर है अगर लिख देते तो यहाँ पर भी यही करेक्ट आंसर होगा। जब भी कार्य वगैरह विशेषता लाभ हानि सब पूछा जाता है तो डी ही करेक्ट आंसर होता है। परिणाम पूछा जाएगा तो भी डी करेक्ट आंसर होगा। तो ऊर्जा में उपापचय में मदद करता है आयोडीन, वृद्धि और विकास में भी, और गर्भावस्था और स्तन श्रवण में यानी स्तनपान यानी गर्भावस्था और धात्री अवस्था दोनों में आयोडीन का बहुत महत्वपूर्ण कार्य होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी स्थितियों में। पचासवां प्रश्न है कि जल को शुद्ध करने के लिए भौतिक रूप से सर्वाधिक उपयोगी है, बताएँ। तो जल को शुद्ध करने के लिए भौतिक रूप से जो सबसे अधिक उपयोगी जो है वो खास करके क्या है भाई? क्लोरीन होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी मतलब ए करेक्ट आंसर होगा क्लोरीन। अगला प्रश्न इक्यावन नंबर प्रश्न है, अशुद्ध जल से कौन सा रोग होता है? क्षय रोग, चेचक या हैजा या इनमें से कोई नहीं। तो अशुद्ध जल से क्या होता है भाई? हैजा रोग होता है। कौन सा रोग होता है? हैजा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, अशुद्ध जल से हैजा रोग होता है। अगला प्रश्न बानबे नंबर सॉरी बावन नंबर प्रश्न है, भूनने से लाभ है धीरे धीरे सिकना या पौष्टिक तत्वों की कम हानि या भोज्य पदार्थों का एक समान भूनना। तो भूनने से लाभ क्या होता है, या फिर ये डी ये सभी करेक्ट आंसर क्या होगा? तो भूनने से लाभ जो होता है, क्योंकि भूनने से ये लाभ होता है कि धीरे धीरे सिकता है भोजन, इसके अलावा पौष्टिक तत्वों की मतलब पौष्टिक तत्वों की कम हानि होती है भूनने से, और भोजन भोज्य पदार्थों का एक समान भूनना एक प्रकार से ये भी लाभ होता है। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए करेक्ट आंसर। मैंने बताया था लाभ हानि सब पूछेगा तो डी ही लगेगा, करेक्ट आंसर आ गया डी।
अगला प्रश्न तिरपन नंबर प्रश्न है, जल के माध्यम से भोजन पकाने की विधि कौन सी? उबालना, तलना, भूनना, सेकना। सेका जाता है तावे पे आप देखते हैं, ठीक है, तला जाता है तेल में डाल करके, भूना जाता है आग में डाल करके, ठीक है। अब बचा क्या? उबालना। जल में जब आलू को हम डाल देते हैं और उसको हम कुकर में रख करके या फिर जो है कढ़ाई में कहीं पर भी, तो उबालना कहते हैं उसको। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, यानी जल के माध्यम से भोजन पकाने की जो विधि होती है उसको हम उबालना कहते हैं। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, अगला प्रश्न है, वायु के माध्यम से भोजन पकाने की जो विधि है वो क्या है? सिमरिंग या फिर स्ट्यूइंग या फिर रो, रोस्टिंग या फिर बेकिंग, बताने का प्रयास करेंगे। तो वायु के माध्यम से भोजन पकाने की जो विधि होती है उसको हम क्या कहते हैं? रोस्टिंग कहते हैं। इसमें आप देखें खास करके जैसे कि वायु के माध्यम से, भाप के माध्यम से कैसे बनता है। आप देखे होंगे कि जैसे कि आपने कभी अभी करवा चौथ का जो व्रत था, करवा था, तो करवा में आपको आपके घर पे शाम को क्या बना होगा, आ, जो है फरा बना होगा, और उसमें मतलब आ, आ, बनता नहीं है वो फरा वगैरह जो है चावल के आटे का, तो नए चावल मतलब कि चावल का आटा जो होता है खास करके उसको पिसाया जाता है, और उसमें पिसाने के बाद में क्या होता है, चावल के आटे को पिसाने के बाद में फिर उसका उससे उसको क्या करते हैं, एक जो है बड़ा सा भगोना लेते हैं, जैसे कि मैं मैं बात कर रहा हूँ इस प्रकार का कुछ ऐसे मान लेते हैं, ये मैंने ले लिया और इसमें क्या कर दिया, एक जो है सूती कपड़ा जो है यहाँ से नीचे से बांध दिया, यहाँ पर जल भर दिया मैंने, ठीक है, जल भर के नीचे से हमने इसमें भट्टी में ताप दे दिया, भट्टी में ताप दिया और यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ पर जल भरा हुआ है यहाँ पर अंदर, ठीक है, और यहाँ पर हमने सूती वस्त्र को बांध दिया, ठीक है, और उसके ऊपर हमने क्या रख दिया, वो सूती वस्त्र के, सूती वस्त्र थोड़ा सा मतलब एक, एक प्रकार से थोड़ा सा नीचे की ओर रहे, यानी ढालो एक प्रकार से थोड़ा सा। अब इसी में मैंने जो है वो चावल के एक प्रकार से आटे का बना हुआ चीज़ें डाल दी, उसमें थोड़ा सा दाल वाल भर करते या वैसे ही उसको गोली बाती है इस प्रकार से बना करके उसमें बीच में डाल देते हैं। अब क्या होगा कि और उसके ऊपर से क्या एक ढक्कन डाल देंगे। अब जब ढक्कन उसके ऊपर से रख देंगे उसके बाद में क्या होगा, नीचे से हवा ऊपर जाएगी, यानी गरम गरम हवा जाएगी और उससे वो सिक जाएगा। हवा के द्वारा ही आप देखते हैं मोमो मोमोज़ वगैरह जो बनते हैं हवा से ही तो बनाए जाते हैं, ठीक है। आप देखते हैं सिकाई होती नहीं उसकी, हवा से ही होती है। तो ये, ये इसको हम रोस्टिंग कहते हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, पचपन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, चिकनाई के माध्यम से भोजन पकाने की विधि है, गहरा तलना, हल्का तलना, शुष्क तलना या उपयुक्त सभी। तो चिकनाई के माध्यम से भोजन पकाने की जो विधि है, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, ये सभी, हल्का तलने के लिए, गहरा तलने के लिए और शुष्क तलने के लिए। ऑप्शन नंबर इसका अब चिकनाई के माध्यम से भोजन पकाने की विधि क्या होती है, तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, सभी विधियों से हम कर सकते हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे सभी लोग, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए अब ये अभी तक आपने जो है जो भाग वन था आपका, इससे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझा। भाग वन समझ रहे हैं मतलब ना, जैसे कि पोषण के मूल तत्व, ये आपका जो है फंडामेंटल्स ऑफ न्यूट्रिशन, ये आपका भाग वन था। भाग टू में ह्यूमन डेवलपमेंट से प्रश्न आएंगे, यानी कि मानव विकास से, तो उससे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि आखिरकार उसमें हमको क्या क्या पढ़ना है और ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न क्या बनेंगे उससे। ओके, तो ये क्लियर होगी बातें। चलिए हम जानते हैं कि आखिरकार उसमें हमको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है और किस तरीके से हम उसको समझ सकते हैं। ठीक, तो पहला प्रश्न है कि मानव विकास महत्वपूर्ण है क्योंकि यह, मानव विकास किस मतलब क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि क्या करता है ये भाई, मानव विकास इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि मानव के विकास को समझने में सहायता प्रदान करता है। इसके अलावा मानव के लिए उपयुक्त वातावरण निर्मित करने में उपयोगी होता है। इसके अलावा व्यक्तित्व विकास को समझने में भी मानव विकास उपयोगी होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है कि मानव विकास में अध्ययन किया जाता है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का, मानसिक क्रियाओं का, मानव व्यवहार और अंतःक्रियाओं का। मानव विकास में इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। व्यक्तिगत भिन्नता का यानी कि प्रत्येक व्यक्ति में जो अलगाव होता है, और एक विपुल के जो है पांच कुमार तुलसीदास जी ने भी कहा है कि हाँ भाई जो है एक पिता के जो एक पिता के चार बच्चे होते हैं, लेकिन चारों के जो विचार अलग-अलग होते हैं। जैसे एक हाथ में चार उंगलियाँ, चार मतलब कि तो चारों बराबर नहीं, पांच उंगलियाँ तो पांचों बराबर नहीं है, अलग-अलग हैं, कोई छोटी है कोई बड़ी है, किसी का अलग महत्व है किसी का अलग महत्व है, मतलब महत्व सबका होता है, लेकिन अलग-अलग विचारों के तहत अलग-अलग जो है क्षेत्रों में एक प्रकार से उनकी भूमिका होती है, हर एक छात्र की, हर एक व्यक्ति की, हर एक बच्चे की, हर एक पुत्र की। तो मानव विकास में अध्ययन किया जाता है व्यक्तिगत भिन्नताओं का, व्यक्तियों के बीच में जो अंतर होता है, भिन्नता होती है, मानसिक प्रक्रियाओं का, किस व्यक्ति कौन सी मानसिक प्रक्रिया है, ठीक है, और मानव व्यवहार का कैसा व्यवहार करता है मनुष्य, वो अंतर क्रियाएं किस प्रकार से उसकी, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, तो ये सब ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखिएगा, तीसरा प्रश्न है कि विकास है एक, विकास क्या होता है? विकास जो है ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, बिल्कुल है, सही है। सामान्य से विशिष्ट की ओर बिल्कुल ठीक है। विकास की प्रत्येक अवस्था के विशिष्ट गुण, बिल्कुल ये भी ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, उपरोक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, चौथा नंबर प्रश्न, विकास के मनोलैंगिक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो कोलबर्ग महोदय थे। कौन थे भाई? सॉरी कोलबर्ग महोदय मैंने बोल दिया। कौन थे विकास के मनोलैंगिक सिद्धांत के प्रतिपादक जो थे वो खास करके मनोलैंगिक जो खास करके या मनोलैंगिक सिद्धांत के प्रतिपादक खास करके बात की तो सिगमंड फ्रायड नाम आता है। मनोविश्लेषणवाद या मनोलैंगिक सिद्धांत जो है विकास में बच्चों के, तो सिगमंड फ्रायड का ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न पांचवा नंबर प्रश्न है, आप देखेंगे पांचवा नंबर प्रश्न आ चुका है आपकी स्क्रीन पर कि जन्म के बाद विकास को कितनी अवस्थाओं में बांटा गया है। जन्म के बाद खास करके आप बात की जाए तो जो है छः अवस्थाएं आती हैं जन्म के बाद जो है बच्चों की, ठीक है। कौन सी कितनी अवस्थाएं आती भाई? छः अवस्थाएं होती हैं बच्चों की जन्म से, जन्म के बाद की जो अवस्था होती है, जन्म के बाद, ओके। उसमें आप देखते हैं शैशवावस्था हो गया, ठीक है, इसके अलावा बाल्यावस्था हो गया, किशोरावस्था हो गया, ठीक है, प्रौढ़ावस्था हो गया, फिर युवावस्था भी बोल सकते हैं, वृद्धावस्था भी बोल सकते हैं। तो छह प्रकार के हम बता सकते हैं। वैसे हारलाक महोदय जो हैं वो कहते हैं कि अवस्थाएं दो प्रकार की होती हैं, दो अवस्थाएं होती हैं जीवन काल की। पहली होती जन्म से पूर्व की अवस्था। जन्म से पूर्व की अवस्था को उन्होंने पांच तरीके से बांटा है, और जो जन्म से बाद की अवस्थाएं हैं उसमें उन्होंने तीन जो है खंड बांटा है, यानी कि जो है जन्म के बाद की अवस्था, बाल्यकाल के बाद से जो अवस्था बांटी है उन्होंने, ठीक है, उसको तीन भागों में बांटा है। अब देखिए जो इसमें पांच भाग है उसमें पहला जो इन्होंने बताया वो बताया डिम्ब काल होता है, ठीक है, जन्म से पूर्व की अवस्था। दूसरा जो काल इन्होंने बताया हरलाक महोदय ने वो भ्रूण काल बताया। तीसरा बताया, क्या बताया भाई, तीसरा बताया इन्होंने शिशु काल। चौथा बताया इन्होंने क्या कौन सा काल बताया, चौथा बताया इन्होंने नवजात काल। और पांचवा बताया इन्होंने जो है शिशु, क्या बताया, शैशव काल। इस प्रकार से जन्म के पूर्व यानी जन्म से पूर्व की अवस्था है ये बच्चों की। और इन्होंने तीन तरीके की अवस्था बताई, किसमें भाई, तीन तरीके की अवस्था बताई इन्होंने जन्म के बाद यानी बाल्य काल के बाद खास करके। तो यौन उत्सुक अवस्था ये पहली अवस्था। दूसरी अवस्था बताते हैं हरलाक महोदय किशोरावस्था, और तीसरा अवस्था बताते हैं ये प्रौढ़ावस्था। यानी तीन अवस्थाओं को इन्होंने बताया विकास की। तो इस प्रकार से ये हरलाक महोदय ने कुल मिलाकर के आठ अवस्थाएं बताई हैं जीवन की। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो क्लियर हो गई बातें ये। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, देखिए छठवां नंबर प्रश्न है कि बाल्यावस्था। इससे पहले हमने बहुत सारे प्रश्नों को देख लिया है, ठीक है, तो ये नंबर भले छठवां आपको दिख रहा है, बाकी प्रश्न मैंने बहुत सारे समझ लिए हैं। प्रश्न देखेंगे, बाल्यावस्था होती है दो से छः वर्ष की, या छः से बारह वर्ष की, या दो से बारह वर्ष की, या सात से बारह वर्ष की। अगर बाल्य अवस्था की बात करेगा तो खास करके दो वर्ष से लेकर के बाल्य अवस्था की अगर बात करेगा तो दो वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक की जो समय काल है वो बाल्य अवस्था में आती है। ये बात ध्यान रखिए, किस अवस्था में आती है, बाल्य अवस्था में आती है। और बारह वर्ष के बाद में आप देखिएगा अठारह वर्ष तक किशोरावस्था, उसके बाद में फिर प्रौढ़ावस्था शुरू होती है, ठीक, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब इसी में देखिएगा बाल्यावस्था में भी उत्तर बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था मतलब बाल्यावस्था के बाद। अब बाल्यावस्था अगर खास करके पूछेगा तो दो से बारह वर्ष तक होगी, उसमें उत्तर बाल्यावस्था और पूर्व बाल्यावस्था होती है। तो जो उत्तर अवस्था यानी बाल्यावस्था के बाद में खास करके तो सात से लेकर के बारह वर्ष तक का समय, सॉरी और छः से लेकर के बारह साल तक समय, यानी दो से लेकर के जो छः साल का समय है ये खास करके बाल्यावस्था से पहले का पूर्व बाल्यावस्था बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका बी लगा दीजिएगा, उत्तर बाल्यावस्था। अगला प्रश्न आप देखेंगे, शैशवावस्था की उम्र क्या है। शैशवावस्था की उम्र क्या है भाई, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। तो पूर्व बाल्यावस्था दो से लेकर के छः वर्ष तक की अवस्था होती है और उत्तर बाल्यावस्था छः से लेकर के बारह वर्ष तक की अवस्था होती है। अगर ये पूछे कि बाल्यावस्था तो दो से दो वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक का जो बीच का समय होता है ये बाल्यावस्था के नाम से जाना जाता है। प्रश्न है आपकी परीक्षा में, मतलब कि प्रश्न है अगला कि शैशवावस्था जो होती है वो आ, उसकी उम्र क्या है शैशवावस्था की। तो जीरो से चौदह सप्ताह, जीरो से एक वर्ष, जीरो से दो वर्ष, जीरो से छः वर्ष। तो शैशवावस्था की जो एज है, खास करके शैशवावस्था की आप सभी को पता होगा, शैशवावस्था की एज जीरो से लेकर के दो वर्ष, शैशवावस्था जीरो से दो वर्ष, शैशवावस्था, बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष, किशोरावस्था छः से लेकर के अठारह वर्ष और उसके बाद में फिर प्रौढ़ावस्था अठारह से लेकर के जो है और आगे तक, उसके बाद में फिर वृद्धावस्था भी जोड़ सकते हो, ठीक। तो इस प्रकार से वो जोड़ने के ऊपर है। आगे समझते हैं, मतलब विकास जो होता है खास करके चार अवस्थाओं में होता है।
अगला पॉइंट देखिएगा, और इसे छह अवस्था में भी लोगों ने बांटा है, तो उसमें कुछ ये नहीं है, विद्वानों ने छह अवस्थाओं में बांटा, जन्म के बाद की अवस्थाओं को चार अवस्थाओं में बांटा है। ओके, आगे समझते हैं। पूर्व बाल्यावस्था की उम्र क्या है? पूर्व बाल्यावस्था मैंने आपको बताया था, पूर्व बाल्यावस्था मतलब क्या होता है, तो इसमें देखिए चूंकि इसमें ऑप्शन में दिया नहीं है दो वर्ष से लेकर के छः वर्ष तक, तो इसमें अगर जीरो से छः भी लगा देंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर दो होना चाहिए, यहाँ पर दो वर्ष से लेकर के छः वर्ष तक का जो समयकाल है ये पूर्व बाल्यावस्था के नाम से जाना था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा, पूर्व बाल्यावस्था मतलब कि दो वर्ष से लेकर के छः वर्ष तक की अवस्था। ओके, तो दो वर्ष से लेकर के यहाँ पर कर लीजिएगा छः वर्ष, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, मिस्टेक हो चुका है, यहाँ पर दो होना चाहिए। अगला प्रश्न है, विकास का अर्थ है वृद्धि, प्रगति, परिवर्तन या फिर उपरोक्त सभी। तो विकास का क्या अर्थ होता है भाई? विकास का अर्थ होता है चाहे प्रगति, वृद्धि, परिवर्तन, ये सभी विकास के ही अर्थ होते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, शैशवावस्था का विकासात्मक कार्य है। शैशवावस्था का विकासात्मक कार्य है चलना सीखना, बिल्कुल ठीक है। ठोस भोजन ग्रहण करना, यानी भोजन भी ठोस ग्रहण करने लगता है तरल से, यानी अभी तक दूध पी रहा था बच्चा, अन्नप्राशन संस्कार होता है उसका, और उसके बाद में वो ठोस भोजन भी ग्रहण करने लगता है। वार्तालाप यानी बात करना भी सीखता है शैशवावस्था में ही, यानी जीरो से लेकर के दो, दो साल तक बच्चा आप देखिएगा चलना सीखता है, ठोस भोजन खाना सीखता है, वार्तालाप सीखता है। ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी चीज़ें। बारहवां प्रश्न देखिएगा, बालक के विकास को प्रभावित करने वाला तत्व कौन सा है? बालक के विकास को प्रभावित करने वाला जो तत्व है कौन कौन सा भाई? देखिए, वंशानुक्रम एवं वातावरण या अभिवृत्तियां या समाजीकरण या रुचियां। तो बालक के विकास को प्रभावित करने वाला जो तत्व है वो वंशानुक्रम और वातावरण होता है, इसी के द्वारा बालक का विकास जो होता है वो प्रभावित होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। वैसे खास करके समाजीकरण की प्रक्रिया के तहत भी बालक का विकास में प्रभाव होता है, लेकिन वंशानुक्रम और वातावरण का सबसे पहला प्रभाव उस पर बच्चे पर पड़ता है। ऑप्शन नंबर इसका ये लगाना उचित होगा मेरे हिसाब से। अगला पॉइंट आप देखिएगा, तेरहवां नंबर प्रश्न है, बालक के शारीरिक एवं मानसिक विकास को प्रभावित करता है, बताएं यौन भेद, रोग या वृद्धि या फिर उपरोक्त सभी। तो बालक के शारीरिक और मानसिक विकास को प्रभावित जो करते हैं वो रोग भी मानसिक विकास को और शारीरिक विकास को प्रभावित करते हैं बच्चे के। यौन भेद जो होते हैं वो भी, यानी यौन भेद समझ रहे हैं, लिंग भेद जिसको आप कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि स्त्री पुरुष का जो अंतर होता है, खास करके आप देखिएगा किशोरावस्था में आने लगता है बारह वर्ष के बाद, बुद्धि में भी अंतर आने, तो ये सब आप देखिएगा, ये सब कहीं ना कहीं पे शारीरिक और मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिए, ऊपर सभी। अगला प्रश्न देखिएगा, चौदह नंबर प्रश्न है, चौदह नंबर प्रश्न है कि स्त्री तथा पुरुषों में क्रोमोसोम पाए जाते हैं। तो क्रोमोसोम स्त्री और पुरुषों में खास करके जो पाए जाते हैं, क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र जिसको कहते हैं, तो वो तेईस तेईस जोड़े पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिएगा, पंद्रहवां नंबर प्रश्न है, गर्भावस्था में होने वाला आंतरिक परिवर्तन नहीं है। गर्भावस्था में आंतरिक परिवर्तन कौन सा नहीं होता है? चयापचयीय परिवर्तन या वमन यानी उल्टी, या त्वचा में परिवर्तन, या जो है मूत्र नालिकाओं में होने वाला परिवर्तन, बताइए। तो गर्भावस्था में होने वाला आंतरिक परिवर्तन इनमें से कौन सा नहीं है? तो जो वमन होता है ये आंतरिक परिवर्तन नहीं बल्कि चयापचय परिवर्तन, ये आंतरिक परिवर्तन है। त्वचा में परिवर्तन आंतरिक परिवर्तन है, मूत्र नालिकाओं में होने वाला परिवर्तन ये भी आंतरिक परिवर्तन है जो है बॉडी का, शरीर का। जबकि शरीर से बाहर यानी उल्टी जो होती है ये बाहर का एक प्रकार से परिवर्तन आप देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ओके, आंतरिक परिवर्तन ऑप्शन नंबर ये बी नहीं हो सकता। और त्वचा में खासकर परिवर्तन जो होता है ये आंतरिक मामले से भी होता है और बाह्य मामले में भी आप देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेटर बी और सी में थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है, इसमें थोड़ा तर्क हो सकता है, लेकिन बी ज़्यादा बेटर लग रहा है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, सोलह नंबर प्रश्न, गर्भावस्था का शारीरिक परिवर्तन है। गर्भावस्था का शारीरिक परिवर्तन क्या है? उदर का बढ़ जाना, बिल्कुल हाँ, पेट बढ़ जाता है, उदर माने पेट बढ़ जाता है, वजन भी बढ़ जाता है चूँकि बच्चा भी होता है, इसके अलावा मासिक धर्म भी रुक जाता है उससे, तो ऑप्शन नंबर इसका डी लगाइएगा, ऊपर तो सभी करेक्ट आंसर होगा। ओके, यानी ये सभी चीज़ें, ये सब परिवर्तन हो जाते हैं, शारीरिक परिवर्तन है ये सब। ओके, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सत्रहवां नंबर प्रश्न, ये सब एग्जाम पे जरूर प्रश्न पूछे गए हैं और दो हज़ार जो बाईस में परीक्षा हुई उसमें आप देखिएगा पेपर उठा करके तो लगभग अधिकतर प्रश्न जो है इसी से पूछे गए हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, गर्भावस्था है कौन सी? शिशु जन्म से दो सप्ताह वर्ष की अवस्था गर्भावस्था कहलाती है, या शिशु जन्म तक की अवस्था गर्भावस्था, या शिशु जन्म के पश्चात पंद्रह दिन की अवस्था, या शिशु जन्म के माह मतलब कि पाँच माह पूर्व की अवस्था। बताएँ गर्भावस्था किसे कहते हैं? तो गर्भावस्था की बात की जाए तो खासकर शिशु जन्म तक की जो अवस्था होती है इसको गर्भावस्था कहते हैं, यानी जब तक जो है एक प्रकार से बच्चा एक प्रकार से आप देखिएगा भ्रूणावस्था के बाद से ही छोटा सा बच्चा एक प्रकार से जब गर्भधारण होता है उससे वहाँ से प्रारंभ होकर के और जब तक बच्चा जन्म नहीं ले लेता है तब तक की अवस्था को हम क्या कहते हैं? गर्भावस्था कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, जायगोट का आकार होता है। जायगोट का आकार कैसा होता है भाई? जायगोट का आकार अंडानुमा होता है, गोलाकार होता है, फिर तिकोना होता है, चौकोर होता है। फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। तो जो है जायगोट का जो आकार होता है वो अंडानुमा होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिएगा, उन्नीसवां नंबर प्रश्न है कि भ्रूणावस्था में क्या होता है? तो भ्रूणावस्था में खास करके आप देखिएगा भ्रूण मानवीय स्वरूप ग्रहण करने लगता है, वो एक प्रकार से मानव का स्वरूप ग्रहण करने लगता है भ्रूण। सभी विकास प्रारंभ हो जाते हैं इसके, धीरे धीरे शारीरिक विकास भी, मानसिक विकास भी, सारे विकास अंदर से थोड़े थोड़े प्रारंभ हो जाते हैं। शिशु गर्भ में घूमने लगता है एक प्रकार से, ठीक है, यानी ऊपर सभी चीज़ें होने लगती हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न बीसवां नंबर प्रश्न है, प्रसव प्रक्रिया की प्रमुख अवस्थाएँ होती हैं। दो होती हैं, तीन होती हैं, नौ होती हैं, पाँच होती हैं। तो प्रसव प्रक्रिया की जो प्रमुख अवस्थाएँ होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न इक्कीस नंबर प्रश्न है, सिजेरियन शिशु उत्पन्न होते हैं। सिजेरियन शिशु मतलब क्या होता है? एक प्रकार से जटिलतापूर्वक प्रसव जब होता है, जटिलतापूर्वक यानी साधारण प्रसव नहीं, जटिलतापूर्वक ऑपरेशन वगैरह के माध्यम से देखिए सिजेरियन प्रसव। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न बाईस नंबर प्रश्न है, प्रसव प्रक्रिया की अवस्था है भ्रूणावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था या फिर विस्फारण अवस्था। तो प्रसव प्रक्रिया की जो अवस्था होती है उसको हम विस्फारण अवस्था भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, प्राकृतिक प्रसव को कहा जाता है सरल प्रसव, साधारण प्रसव या स्वाभाविक प्रसव या उपरोक्त सभी, बताएं। तो प्राकृतिक प्रसव को हम क्या कहते हैं? प्राकृतिक प्रसव को खास करके ये हम उसको स्वाभाविक प्रसव या सरल प्रसव या साधारण प्रसव भी बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न आप देखिएगा, नवजात शिशु की साधारण लंबाई होती है। नवजात शिशु की साधारण लंबाई कितनी होती है? तो 45 से बावन सेंटीमीटर के आसपास होती है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, जन्म के समय बालक का औसत भार कितना होता है? एक किलोग्राम, दो किलोग्राम या फिर साढ़े तीन किलोग्राम या फिर साढ़े चार किलोग्राम। तो जन्म के समय जो होता है बालक का जो औसत भार होता है खास करके वो साढ़े तीन किलोग्राम के आसपास या दो किलो मतलब कि ढाई, इस प्रकार से होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, और कभी-कभी एक किलो का भी औसत में आप देखिएगा, औसतन खास करके देखते हैं तो वो ढाई किलो, दो किलो इस प्रकार से होता है। ठीक, तो ये बात ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, तो इसका कोई क्लियर ऑप्शन इसमें नहीं लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको पुस्तकों में आपको सी मिलेगा ऑप्शन, लेकिन फिर भी आप इसमें कोई क्लियर नहीं, क्योंकि औसतन पूछा गया तो औसत जोड़ करके क्या था, किसी का कम वजन का बच्चा होता है, किसी का अधिक वजन का बच्चा होता है, यानी महिला के शरीर के हिसाब से उसमें जो है बच्चे का भी विकास होता है। अगला प्रश्न है, एक वर्ष में बालक की हड्डियों की संख्या हो जाती है, बताइए। तो एक वर्ष में बालक की जो हड्डियों की संख्या हो जाती है, लगभग अगर एक वर्ष का बालक हो जाता है तो उसमें हड्डियों की संख्या जो हो जाती है 370 के आसपास हो जाती है। कितनी? 370। यानी उससे पहले जन्म जब बच्चा लेता है तो लगभग उसके अंदर कितनी हड्डियाँ होती भाई? देखिए 206 हड्डियाँ आप देखते हो ऐसे होती हैं, ठीक। लेकिन आप देखें एक वर्ष में बालक की हड्डियों की संख्या होती है 370 के आसपास हो जाती है, और 206 हड्डियाँ होती है वैसे शरीर में। धीरे धीरे करके हड्डियाँ थोड़ी थोड़ी क्या होती लगती हैं, ज्वाइंट होने लगती हैं आपस में, यानी पहले 300 हड्डियों के आसपास होती हैं। ओके, आगे समझते हैं। अगला प्रश्न, क्रियात्मक विकास कितने क्रम के आधार पर होता है? क्रियात्मक विकास कितने क्रम के आधार पर होता है? तो दो क्रम के आधार पर होता है। ऑप्शन नंबर इसका जो है एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, क्रियात्मक विकास के प्रकार हैं, कितने प्रकार होते हैं क्रियात्मक विकास के? तो भी दो प्रकार के ही होते हैं क्रियात्मक विकास। अगला प्रश्न उनतीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आप सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। ओके, प्रश्न है कि क्रियात्मक विकास का महत्व है क्योंकि, क्यों महत्व है? क्योंकि विका-, शारीरिक विकास पूर्णता के लिए महत्व होता है, मानसिक विकास में स-, जो है सहयोगशीलता के लिए भी और संवेगात्मक व्यवहार के निर्धारण के लिए भी क्रियात्मक विकास जो होता है महत्व होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न है, तीसवा नंबर प्रश्न है, संवेगों के कारण किसमें परिवर्तन होता है? व्यवहार में, आदतों में, स्वास्थ्य में या क्रोध में? संवेगों के कारण जो होता है, परिवर्तन जो होता है, व्यवहार में परिवर्तन होता है व्यक्ति के। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, क्रोध का संवेग आने पर बालक का चेहरा हो जाता है, लाल हो जाता है, नीला, पीला, हरा, कैसा होता है? तो क्रोध जब होता है, क्रोध का संवेग जब बालक पर चाहता है, यानी कि जब क्रोध आता है व्यक्ति को तो चेहरा लाल हो जाता है एकदम से। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। बत्तीस नंबर पर देखिएगा, संवेगात्मक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक कौन सा है? तो संवेगात्मक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, देखिए शारीरिक स्वास्थ्य भी एक प्रकार से प्रमुख कारक है स्वास्थ्य को प्रभावित, संवेगात्मक स्वास्थ्य को प्रभावित करने के लिए। पर्यावरण भी, माता पिता की अभिवृत्तियाँ भी। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए, करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर, भाषा विकास को प्रभावित करने वाला कारक है, बुद्धि, परिपक्वता, स्वास्थ्य। तो भाषा विकास को प्रभावित करने वाला जो कारक है खास करके ये सभी कारक जो है मदद करते हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए, परिपक्वता भी, बुद्धि भी, स्वास्थ्य भी। अगला प्रश्न चौंतीस नंबर पर देखिएगा, सामाजिक विकास की अवस्था है, शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या फिर ये सभी। तो सामाजिक विकास की ये सारी अवस्थाएं हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए, करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास प्रक्रिया की विशेषता है, बताएं। तो संक्रिय जो है एक प्रकार से संज्ञानात्मक प्रक्रिया की विशेषता की बात करें तो संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं सदैव व्यक्तिगत होती हैं। संज्ञान के अंतर्गत अनेक मानसिक प्रक्रियाएं निहित होती हैं, बिल्कुल ठीक है, ये भी बात ठीक है, ये भी ठीक है। संज्ञान परिवेशीय उद्दीपकों एवं व्यक्ति की प्रतिक्रियाओं के मध्य मध्यस्थता का कार्य करता है, बिल्कुल ये भी करता है। Option number D correct answer होगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न छत्तीस नंबर पर देखिएगा, संज्ञानात्मक प्रक्रिया का सिद्धांत है, प्रगतिशीलता, सहसंबंध या मुक्त अवस्था सिद्धांत या विकासात्मक सिद्धांत, बताइएगा। तो संज्ञानात्मक प्रक्रिया का जो सिद्धांत है खास करके ये विकासात्मक सिद्धांत है। संज्ञानात्मक प्रक्रिया का जो सिद्धांत है विकासात्मक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। ओके, तो इस प्रकार से आपका लगभग और लगभग ये आपका लगभग बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि मैंने आपको बता दिए, समाप्त हुए आपका चैप्टर लगभग। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे चल करके और भी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे, आप लोग कहिएगा तो और भी मॉडल पेपर मैं दे दूंगा, लेकिन इतना आपका लगभग मैंने बहुत सारा क्वेश्चंस आपको दे दिया। निश्चित तौर पर आपके समझ में सारी बातें आई होंगी और, और भी जो चीज़ें नहीं आई हैं जब चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा उसमें हर एक बात आपके समझ में आ जाएगी। एक मॉडल पेपर ये मैंने दे दिया ताकि आप आसानी से पढ़ सकें और जान सकें आपकी परीक्षा में कैसे प्रश्न आते हैं। बी ए फर्स्ट सेमेस्टर 2023 के लिए सोशियोलॉजी का एक प्रकार से महत्वपूर्ण वीडियो मैंने दे दिया है, बहुत ही महत्वपूर्ण। पिछले पाँच वर्षों में पूछे गए जो प्रश्नोत्तर हैं उसको इसमें समाहित करने का प्रयास ऑनलाइन तरीके से किया गया है। इस वीडियो को देख लीजिएगा सभी लोग। इसके अलावा सोशियोलॉजी का Chapter-1 पढ़ा दिया है, आप देख लीजिए, जिसमें समाजशास्त्र का अर्थ, परिभाषा, प्रकृति और समाजशास्त्र का उद्गम कैसे हुआ विस्तार से हमने बोर्ड पर पढ़ाया है, आप इसको देख लीजिएगा, वीडियो बहुत धाकड़ है। इसके अलावा जियोग्राफी के Chapter-1 मैंने विस्तार से पढ़ा दिया है, भौतिक भूगोल के बारे में विस्तार से, भौतिक भूगोल का अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, विशेष क्षेत्र सभी के बारे में विस्तार से चर्चा कर ली है, आप देख लीजिएगा एक बार। ओके, इसके अलावा राजनीति विज्ञान का Chapter-1 मैंने पढ़ा दिया है, ठीक है, जिसमें हमने भारतीय राजनीति आंदोलन की जो पृष्ठभूमि है और उत्पत्ति है उसके बारे में विस्तार से आपको समझा दिया है। तो इस सभी वीडियो को अगर आप देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर आपको एक प्रकार से किस प्रकार से भारत में राष्ट्र ये राष्ट्रीय आंदोलन का प्रारंभ होता है पूरा विस्तार से हमने समझाया है। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। ओके, तो इस प्रकार से और भी वीडियोस आपके समक्ष में होम साइंस का, होम साइंस का भी अभी Chapter-1 हमने नहीं पढ़ाया है, जल्दी Chapter-1 पर मैं क्लास ले लूँगा, तो परेशान नहीं होना आपको। एक बार वीडियो को बस लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा सभी लोग, ताकि मैं आसानी से आपको पढ़ा सकूं और अच्छे तरीके से आप अपना नंबर ला सकें, एग्जाम में अच्छा कर सकें। यही मेरा मेन मंतव्य है, यही मेरा मूल उद्देश्य है पढ़ाने का। तो आप एक प्रकार से वीडियो को शेयर अवश्य करिए ताकि सभी छात्र छात्राएँ पढ़ सकें और अपने आप को टैलेंटेड बना सकें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिए।